आप और Naveen Patnaik क्यों अलग हुए?
दिलीप राय, विजय महापात्र, नलिनी महांती, ऐसे लंबी लिस्ट है।
जब इन सारे वरिष्ठ नेताओं को निकाला जा रहा था तो जय पांडा खामोश थे क्योंकि उनके इंटरेस्ट प्रोटेक्टेड थे। 2017 के पहले आपको Naveen Patnaik की सरकार में, Naveen Patnaik के व्यक्तित्व में, Naveen Patnaik की राजनीति में कोई खामी नहीं दिखी और उसके बाद जब आप और वो अलग होने लगे तो आपको ये सारे बातें, सारे नेता याद आने लगे। They will ask कि जब ये सारे नेता निकाले जा रहे थे तब why were you silent? You were part of that political operation mister Panda.
जो नई कोटरी पिछले सात आठ साल में पार्टी को ग्रिप ले लिए हैं।
कौन है ये नई कोटरी?
देखिए, आप ये सब जानते हैं।
आप मिस्टर पांडियन का नाम नहीं लेते हैं क्या?
देखिए, लेने का फायदा क्या? उड़ीसा में चर्चा बहुत हो रहा है कि सरकार कौन चला रहा है।
क्या आप Naveen Patnaik के स्वास्थ्य के बारे में अफवाहें फैला रहे थे?
मेरे पिता गुजर गए, ना वो खुद आए ना BJD के किसी को आने के लिए अलाउ किया।
It's very personal now.
Very personal, very specific to our family.
आप पर राज्य सरकार ने ये इल्ज़ाम लगाया है, दलितों के लिए, अनुसूचित जाति के लिए जो आरक्षित ज़मीन है उसको अपने ड्राइवर के ज़रिए खरीदवाया, लेन देन हुआ जिसका बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं है पैसे के लेन देन का कि वैध तरीके से या वाइट मनी का लेन देन हुआ हो। आप इन सब के खिलाफ हाई कोर्ट गए, आपको रिलीफ नहीं मिला, ये पूरा क्या है मामला?
जबकि ये मैटर के कोर्ट में है, मैं इस पर और कुछ नहीं कहूँगा, इतना कहूँगा।
अगर सब कुछ इतना क्लीन है तो आपको हाई कोर्ट से राहत क्यों नहीं मिली? यही OTV जब तक जय पांडा करीबी थे Naveen Patnaik के, इनको Naveen Patnaik में कोई कमी नजर नहीं आती थी। जैसे ही जय पांडा अलग हुए, एकदम से OTV को अपनी जागरूकता का एहसास हुआ और वो बहुत क्रिटिकल हो गए। और आपके जो BJD के पुराने दोस्त हैं वो भी अब यही कहते हैं कि आप भारतीय जनता पार्टी के लिए एक पेड चैनल के तौर पर काम करते हैं। Your view point.
मैं इसमें गर्व लेता हूं, दोबारा अगर मौका मिलता तो वही काम मैं करता।
Mister Panda, जब इस देश के एक निर्वाचित प्रतिनिधि आपका नाम लेकर इल्जाम, तो मैं आपका पक्ष जानूंगा ना।
सुनिए, मुझे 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 आंसर मुझे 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 एक जवाब देने दीजिए, मुझे एक जवाब जवाब दीजिए।
हाँ, मैं सुनने आया हूँ। आपने नरेंद्र मोदी जी का जिक्र किया, क्या था BJP ज्वाइन करने का प्रोसेस?
काफी सब उत्साहित थे BJP ज्वाइन करने के लिए, उसमें मैं भी शामिल था।
भाई साहब, आप थ्योरी में बता रहे हैं, जरा उदाहरण देके प्रैक्टिकल में बताइए। <laughs> आप पार्टी ज्वाइन करते हैं और 2019 में सबसे मुश्किल लड़ाई लड़ते हैं अपने राजनीतिक जीवन की अब तक की, और हार जाते हैं। आप लगातार कह रहे हैं कि मैंने सांसद के तौर पर Kendrapara में ये किया वो किया, फिर हार की क्या वजह रही? क्या भारतीय जनता पार्टी के नेता धर्मेंद्र प्रधान को जय पांडा के भाजपा में आने के बाद किसी भी किस्म का खतरा महसूस करना चाहिए? कौन थे ये नेता?
छोड़िए।
ये जनता कसमसा जाती है जब आप नेता लोग बोलते हैं ना, छोड़िए कि भाई बता रहे हो तो ठीक।
तो तो सुनिए, तो मैं आपको एक चैलेंज देता हूं अभी।
एक नेता के, राजनेता के जीवन के कितने रंग हो सकते हैं। शुरू से शुरुआत की जाए तो एक झूठ है, क्योंकि हवा में उड़ना है। फिर अमेरिका है, सबका अल्टीमेट ड्रीम एक कैपिटलिस्ट वर्ल्ड में। और फिर फिर है पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स है तो इल्ज़ाम भी बहुत सारे हैं। एक इल्ज़ाम तो ये कि ये जो नेताजी हैं ये अपने सुप्रीम लीडर के आंख नाक कान थे और फिर इनकी अपनी पर्सनल एम्बिशंस थी। इल्ज़ाम ये कि इन्होंने अपने मीडिया नेटवर्क का इस्तेमाल अपने लीडर के हितों को बढ़ाने के लिए किया और जब रास्ते अलग हो गए तो दोनों तरफ से तलवारें खिंच गई। पर फ्लिप साइड है कि ये लीडर जितने पॉलिसी इश्यूज को लेकर, जितने पॉलिटिक्स को लेकर गंभीर हैं, उतना इनको क्रेडिट नहीं मिला, उतनी स्पॉटलाइट नहीं मिली, क्योंकि हमेशा ये सुप्रीम लीडर की छां में रहे या उसी चश्मे से इनको देखा जाता रहा। इन सारे चीज़ों पर आज विस्तार से बात करेंगे, लेकिन पहले मैं बता दूं कि ये लीडर कौन है। इनका नाम है Baijayant Jay Panda. फिलहाल ये भारतीय जनता पार्टी में है और यहाँ पर फिलहाल बहुत महत्वपूर्ण शब्द है, क्योंकि हमने जय पांडा का एक लंबा करियर देखा बीजू जनता दल नाम की पार्टी में, जिसके वो संस्थापक सदस्यों में से एक थे। तो ऐसा क्या हुआ जो ओडिशा के मुख्यमंत्री और बीजू जनता दल के कर्ता धर्ता Naveen Patnaik और उनके सबसे अच्छे दोस्त, पारिवारिक मित्र, करीबी कॉन्फिडेंट जय पांडा अलग हो गए। इन सब पर विस्तार से बात करेंगे। बीजेडी, ओडिशा की इमेज, उनके अपने पर्सनल एम्बिशंस, उनकी अपनी पर्सनल चॉइसेस, पॉलिसी के इश्यूज पर जो चीज़ें वो लिखते हैं, चाहे वो उनकी इंडिया टुमारो किताब हो या लटियंस मैवरिक, उनमें जिन चीज़ों पर उन्होंने बात की है, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स पे, पॉलिसी इश्यूज पे, राज्यसभा के स्ट्रक्चर पर जिसके खुद वो दो दफ़ा मेंबर रहे, इन सब पर विस्तार से बात करेंगे। जय पांडा साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस प्रोग्राम में। ये Jamghat है पॉलिटिकल इंटरव्यूज की Lallantop की सीरीज, जिसमें हम सत्ता के दावेदारों से पूछते हैं सब सवाल।
जय जगन्नाथ, नमस्कार।
नमस्कार। Let's address the elephant in the room. आप और मैं और मैं वाक्य बहुत सिंपल रखूंगा, एक वाक्य रखूंगा, आप और Naveen Patnaik क्यों अलग हुए?
देखिए, ये मैं भी अब तक समझ नहीं पाया, आ, लेकिन वास्तव में अगर आप देखें तो ये केवल मेरी बात नहीं है, मुझे छोड़िए, ये पूछना चाहिए कि इतने सारे राजनीतिक मित्र, इतने सारे वरिष्ठ बीजू जनता दल के नेता, इतने सारे उनके खास सहयोगी क्यों उनसे अलग हो गए हैं? दिलीप राय, विजय महापात्र, रामकृष्ण पटनायक, ब्रजकिशोर त्रिपाठी, अर्जुन सेठी, नलिनी महांती, ऐसे लंबी लिस्ट है। ये इनका सब बहुत अहम भूमिका रहा बीजू जनता दल को स्थापित करने के लिए, और इनको किसी ना किसी तरह या तो निकाला गया या उनके राजनीतिक करियर में कुछ बाधा डाला गया? क्या ये सब एम्बिशियस थे और उसके वजह से ये अलग हो गए हैं? केवल एक व्यक्ति जो तेईस साल से एक पद में रहे हैं वो एम्बिशियस नहीं है, बाकी सब एम्बिशियस हैं, ऐसा तो नहीं है। मैं समझ नहीं पाया क्योंकि जैसे आपने कहा कि घनिष्ठ मित्रता भी था और केवल हमारी पीढ़ी की नहीं, मेरे पिताजी और लेट बीजू अंकल, bjiu patnaik बहुत ही अति घनिष्ठ मित्र रहे दशकों के लिए।
आपके पिताजी श्री बंशीधर पांडा जी।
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 और देखिए, कहा जाता है कि अभी पिछले सात आठ साल में एक नई कोटरी वहाँ बीजेडी में को पकड़ रखी है और वो कोटरी, जैसे कोटरी का नेचर होते हैं, वो जो पहले से जुड़े होते हैं उनको दूर करने में लग जाते हैं, उनके खिलाफ झूठे आरोप लगाते हैं, वो आरोप को प्रमाण करने के लिए तीन सूत्रों से उसी तरह खबरें पहुंचाते हैं। ऐसे कई मेरा एनालिसिस है, लेकिन कोई सॉलिड रीज़न नहीं था।
Were you a victim of palace politics?
I think palace politics is one way of explaining it. जैसे मैंने उदाहरण दिया, ऐसे बहुत सारे वरिष्ठ नेता बीजेडी से निकाले गए जो स्वर्गीय अरुण जेटली जी ने कहते थे कि ऐसा उदाहरण वो कभी भी नहीं देखे थे। होता है कभी एक दो आ, कोई नेताओं में ठीक से बसता नहीं, कोई अलग हो जाते हैं, लेकिन बीस, पच्चीस, चालीस नेताओं को अलग करना ये तो अनयूजुअल है।
Panda साहब, आप ये कह रहे हैं, आपके आलोचक कहेंगे कि जब इन सारे वरिष्ठ नेताओं को निकाला जा रहा था तो जय पांडा खामोश थे क्योंकि उनके इंटरेस्ट प्रोटेक्टेड थे। 2017 के पहले आपको Naveen Patnaik की सरकार में, Naveen Patnaik के व्यक्तित्व में, Naveen Patnaik की राजनीति में कोई खामी नहीं दिखी, और उसके बाद जब आप और वो अलग होने लगे तो आपको ये सारे बातें, सारे नेता याद आने लगे। They will ask कि जब ये सारे नेता निकाले जा रहे थे तब why were you silent?
ये पूछना स्वाभाविक है। मैं इसका उत्तर ऐसे दूंगा कि देखिए, Naveen Patnaik जो पहले पंद्रह साल के थे राजनीति में, वो अलग थे। और ये भी आपके दर्शकों को बताना चाहिए कि बीजू जनता दल जब स्थापित हुआ वो पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के समर्थन से स्थापित हुआ। माननीय अटल जी, आडवाणी जी की ब्लेसिंग्स रहा और pramod mahajan जी खुद इसके बैकग्राउंड में सब मदद करके बीजू जनता दल को स्थापित किया। और
जब आप कह रहे हैं कि सब मदद, तब उसमें सारी फाइनेंशियल हेल्प, सारी टैक्टिकल हेल्प, एवरीथिंग।
हर किस्म की, हर किस्म की हेल्प, क्योंकि नवीन तो राजनीति में नहीं थे, बीजू बाबू के कोई परिवार में राजनीति में नहीं थे, और जो कुछ राजनीति में उस टाइम शामिल थे, जैसे जो वरिष्ठ नेताओं के नाम मैं दिया आपको, और मैं उस टाइम एक व्यवसायिक दुनिया को छोड़कर राजनीति में शामिल हो रहा था। मैं काफ़ी कम उम्र का था, मैं उनको मदद कर रहा था। तो इस स्थिति में अटल जी का, आडवाणी जी का बहुत असर रहा। और जिस दिन बीजू जनता दल स्थापित हुआ उसके कुछ तीन चार दिन के बाद गठबंधन हो गई, क्योंकि वो वही प्लानिंग था। और जो 11-12 साल गठबंधन में बीजू जनता दल और भारतीय जनता पार्टी रहे, तो उसमें एक फ़ायदा मिला कि एक ideological based party, Bharatiya Janata Party, disciplined party, non corrupt leaders, इनका जो असर पड़ा उस समय का बीजू जनता दल काफ़ी अलग ढांचा के था। तो मैं जूनियर था, ये ये तो सही है कि शुरुआत से ही मैं उसमें शामिल रहा, पार्टी की पार्टी को स्थापित करने के लिए मदद कर रहा था, परंतु मुझे कभी ये नहीं लगा कि मुझे कोई थ्रेट जैसे समझे, क्योंकि मेरा वो इरादा नहीं था। और मैं पॉलिटिक्स में, राजनीति में जो आया हूँ, मैं यहाँ कुछ कमाने के लिए नहीं आया हूँ, आमदनी के लिए नहीं आया हूँ। हमारी जो फैमिली बैकग्राउंड है, जगन्नाथ जी हमारे पर बहुत बहुत आशीर्वाद रखे हैं।
जी।
मैं कोई पद के लिए कभी ना कोशिश किया, ना ऐसे लक्ष्य रखा। और मैं चाहता था कि समाज के लिए कुछ करने के लिए, देश के लिए कुछ करने के लिए, और मैं संतुष्ट हूँ कि ये मौका मुझे काफ़ी समय बहुत बार मिला है। तो आपका जवाब, आपका सवाल का ये जवाब है कि जो पहले बारह पंद्रह साल का जो इन्फ्लुएंस था भारतीय जनता पार्टी के लीडर्स का, वो नहीं रहा 2009-10 के बाद, और उसमें फिर बदलाव आने लगे। तो ये नहीं है कि 2017 से प्रॉब्लम हुआ। आप अगर देखोगे 2013-14 से मैंने पहले तो इंटरनली बहुत कुछ कहा, जब मैंने देखा कि वहाँ भ्रष्टाचार शुरू हो गया और हिंसाकांड शुरू हो गए, क्राइम रेट उड़ीसा में बहुत बढ़ गया पिछले 10-12 साल में, जो जो पहला बीजू जनता दल स्थापित होने के पहला 12 साल में नहीं था। तो मैं इंटरनली कहने के बाद आप अगर देखोगे, मैं कई सारे ऐसे स्तंभ वगैरह भी लिखा उड़िया में भी, कि ऐसे पार्टी को सुधरना चाहिए, जिस दिशा में पार्टी जा रही है वो शुरुआत में जो हमारे लक्ष्य था उससे अलग हो रहा था। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कोई लास्ट मिनट में अपने हित में मैंने कुछ किया, ऐसे नहीं हुआ। कोई एक जो कोटरी आ गए हैं, आप जो जो आरोप आप लगा रहे हैं, जो पुराने बीजू जनता दल के जो स्थापित करने वाले लोगों ने ये नहीं कहेंगे। जो नई कोटरी पिछले सात आठ साल में पार्टी को ग्रिप ले लिए हैं, उन देखिए आप ये सब जानते हैं, एक आईएएस ऑफिसर हैं और उनके एक दो
कौन है ये नई कोटरी? आप मिस्टर पांडियन का नाम नहीं लेते हैं क्या?
देखिए लेने का फ़ायदा क्या, जो सब कुछ सिविल सर्विस का आइन कानून नियम सब उल्लंघन कर चुके हैं, पॉलिटिक्स में डायरेक्टली शामिल हैं। इसके बारे में स्तंभ लिखा हूँ, इसके बारे मैं नवीन को पर्सनली बहुत बार बोला, फिर देखा कि वो सुनने के लिए तैयार नहीं थे, तो बोलकर फ़ायदा क्या।
कब मिले आप आखिरी बार Naveen Patnaik से ऐसे आमने सामने?
अ, अभी छः साल होने वाला है। देखिए 2017 में एक कांड हुआ जो आप यूट्यूब में ऑनलाइन देख सकते हैं कि मेरे पर एक हमला हुआ और वो बीजू जनता दल के ही कार्यकर्ताओं और स्थानीय नेताओं के द्वारा, गाड़ी पे नहीं मेरे पर।
आपकी गाड़ी पे पत्थर, गोबर वो सब फेंका गया,
आप आप देखोगे कि मैंने जो एमपी लैड फंड से मुझे एक क्रेडिट मिला, देश के सबसे बड़ा जो अखबार है, उन्होंने लिखा कि ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट्स में अगर किस कंस्टिट्यूंसी में एमपी लैड से सबसे ज़्यादा काम हुआ है वो रहा Kendrapara, और एक लाख लीटर के कैपेसिटी के चौवन ऐसे ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट बने। मैं इनॉग्रेट करने के लिए जा रहा था और उन्होंने फिर धमकी दिया कि आने नहीं देंगे। आ, मेरे खिलाफ ये षड्यंत्र शुरू हो गया था स्थानीय बीजू जनता दल के वहाँ स्थानीय नेता।
किसने धमकी दी? वो नेता ये कहते हैं कि जय पांडा अपने फंड के इस्तेमाल में पार्टी के स्थानीय पदाधिकारियों से किसी भी किस्म का सलाह मशवरा नहीं करते थे, उनकी अपनी कोटरी थी, उसके हिसाब से वो एग्जीक्यूट करते थे। हमसे ये उम्मीद करते थे कि जब चुनाव आए तो हम उनके लिए जुट जाएं, लेकिन अदरवाइज कोई कंसल्टेशन नहीं था। This is on record they have said.
वो वो बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि नवीन बाबू का यही इरादा था पहला पंद्रह साल में कि अगर आप स्थानीय नेताओं के ज़रिया काम कराएं तो वहाँ लूट होता है, वहाँ काम नहीं होता है।
जी,
और मैंने वो छोटे-छोटे दो दो पाँच पाँच लाख के काम करते हैं जिसकी बिडिंग नहीं होती है, अपने लोगों को वो देते हैं, वो सब गायब हो जाता है। अब आप भी अब भी जाके देख सकते हैं, चौवन बड़े-बड़े ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट लगे हैं, बहुत सारे क्लासरूम्स, चौबीस मिनी स्टेडियम्स लगे हैं, केवल इसके लिए क्योंकि ये बड़े प्रोजेक्ट और उनके सलाह के जो जो राय थे उसके उसके अलग से, और ये बिडिंग होके पब्लिक टेंडर होके बने। लेकिन ये बात सही नहीं है कि मैं केवल चुनाव के समय जुट जाता था। आप रिकॉर्ड जाके देखिए, हर महीना एवरेज पे मैं दो हफ्ता कॉन्स्टिट्यूएंसी में रहता था, घर घर घूमता था, हर पंचायत मैंने गया हूँ, जो एक लोकसभा सदस्य के लिए मुश्किल होता है। और दो दो बार जो रिकॉर्ड मार्जिन से मैं वहाँ जीता, ये खंडन करता है जो आरोप आपने कन्वे कर रहे थे।
फिर नाराजगी की वजह क्या है? क्या आप Naveen Patnaik के स्वास्थ्य के बारे में अफवाहें फैला रहे थे?
बिल्कुल नहीं, ये एक आरोप इन्होंने लगाया है ज़रूर,
मुख्यमंत्री ने खुद एक्नॉलेज किया है ये बात।
मैं जानता हूँ। मैं, ये दुख की बात है क्योंकि मैं बिल्कुल कभी किसी स्तर पे भी, आप कहीं भी एक उदाहरण निकालिए, मैं कहाँ उनके या किसी के स्वास्थ्य के बारे कुछ मैं आ, बोला हूँ। हम इतने करीबी थे कि स्वास्थ्य के विषय तो सब कुछ जानकारी थे मेरे पास, लेकिन पब्लिक में, मैं प्राइवेट में किसी को नहीं। एक समय था कि डॉक्टरों के साथ मैं ही कोऑर्डिनेट करता था उनको जब कभी कुछ ज़रूरत पड़ता था, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। यही एक उदाहरण है कोटरी पॉलिटिक्स का, पैलेस पॉलिटिक्स का, जिसकी जिक्र आप कर रहे थे कि लोग कैसे किसी को दूरता कैसे बनाते हैं, इस तरह के अफवाह फैलाकर और तीन चार सूत्रों से वही खबर पहुंचाकर एक वातावरण बनाते हैं कि देखिए ये आपके खिलाफ कुछ कहते हैं। ये गलत था,
Were you projecting yourself as the successor of Naveen Patnaik?
Absolutely not. देखिए, first of all there is about a twenty years gap, बीस साल की गैप। मैं उनका छोटा भाई जैसे था और uh, मैं पॉलिटिक्स में एस, मैं जैसे आपको कहा, मेरा अभी पच्चीस साल हो गया है पॉलिटिक्स में, जिसमें लगभग उन्नीस साल मैंने सांसद रहा। मैं पार्टी के, अभी भारतीय जनता पार्टी के भी कई पद में रहा हूँ, मैं पार्लियामेंट में भी पार्टी के लीडर रहा हूँ, लेकिन कोई सरकारी पद अभी तक मुझे नहीं मिली है। जैसे मैंने आपको बता रहा था, मैं ना कभी कोशिश की, ना कभी प्रोजेक्ट किया। आप कोई एक व्यक्ति को अगर ला सकते हैं जो कहेगा कि जय पंडा ने हमें प्राइवेटली कहा कि हाँ मैं ये बनना चाहता हूँ या वो बनना चाहता हूँ। मेरे लिए कोई पद is always a by product. मैं आपको कई उदाहरण दे सकता हूँ कि जो विषय पर मैं काम किया हूँ उसमें सफलताएं मिले हैं, मैं उस पर गर्व लेता हूँ।
आपके जवाब में और हमारी रिसर्च में भी बार बार ये जिक्र आ रहा है, आपने कहा आप उनके छोटे भाई की तरह हैं, आप बहुत थे और बहुत करीबी थे। ये दुनिया के बड़े तकलीफदेह वाक्य होते हैं कि मैं उनके दोस्त जैसा था, इसका मतलब अब नहीं हूँ, अलगाव हो गया। मैं ये जानना चाहता हूँ कि जय पांडा और Naveen Patnaik, आपकी दोस्ती कैसे हुई, और थोड़ा अगर आप विस्तार से बीजू जनता दल के बनने की प्रक्रिया, आपने लटियंस मैवरिक लिखा, I am expecting answer from a maverick कि जो थोड़ा डिटेल में बताएं क्या उखाड़ पछाड़ हुई, क्योंकि संयुक्त मोर्चा की सरकार उन्नीस सौ छियानवे से अंठानवे तक रही, बीजू बाबू उसमें भी जब तक उनका स्वास्थ्य इजाज़त दे रहा था बहुत एक्टिव थे। तो नवीन के लिए उस पूरी जनता दल फैमिली को छोड़कर बीजेपी के फोल्ड में आना, फिर बीजू बाबू के ज़माने के जो नेता हैं, तब यही आप थे, यही नवीन बाबू थे, यही यंग टर्क्स थे जनता दल उड़ीसा फैक्शन के जो अपने हिस्से की पॉलिटिक्स कर रहे थे, वो थोड़ा डिटेल से बता दीजिए।
मैं इस थोड़ा दो पीढ़ी के बाद बताऊंगा। मेरे पिता बी एच यू से साइंस पढ़कर फिर अमेरिका गए थे।
बंशीधर पांडा जी,
वो मिशिगन में पढ़े थे, पीएचडी करे थे और वहाँ के बड़े बड़े कंपनी जैसे यूएस स्टील में काम किए थे, नासा प्रोजेक्ट में। दस साल वो एनआरआई रहे थे, पचास के फिफ्टी से सिक्सटी।
ये कब की बात है? नाइनटीन फिफ्टीज़। ओके।
और मेरी माँ, दोनों अभी गुज़र चुके हैं, वो शांति निकेतन में आर्ट्स पढ़ी थी, जाके लंदन में रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट्स में हायर स्टडीज़ करके एक टेक्सटाइल डिज़ाइनर के नाते लंदन में कई साल रह के काम, फिफ्टीज़ में।
उस ज़माने में
और बीजू बाबू के साथ और बीजू बाबू के परिवार के साथ जो दोस्ती थी, तो इन दोनों की, मेरी पिता और माँ की लंदन में सिविल मैरिज हुई थी।
ईला पांडा जी की बात करें, आपकी माँ,
तो बीजू बाबू जब विज़िट कर रहे थे वहाँ, उनके रिसेप्शन वहाँ होस्ट किए थे और उन्होंने मेरे पिताजी को बहुत परसुएड करके वापस उड़ीसा ले आए कि आप जैसे नौजवान की ज़रूरत है। और मेरे पिता के पेटेंट्स वगैरह थे मेटलर्जी फील्ड में, वो आके जो संस्था शुरू किए, वो संस्था उड़ीसा में काफ़ी सक्षम रही है और हज़ारों लोग।
विस्तार से बताइए कहाँ पे शुरू किया काम, बीजू बाबू ने कह दिया, फिर कैसे आए? क्योंकि वो जो कहानियाँ हैं वो जो नया भारत बन रहा था आज़ादी के बाद, और उसमें दो टेक थी, तो उसमें एक टेक इंडस्ट्रियलाइजेशन वाली है ना, जिसको नेहरू जी आधुनिक भारत के मंदिर कहा करते थे, बिग प्रोजेक्ट्स, तो वो मैं समझना चाह रहा हूँ कि
तो मेरे पिता डॉक्टर बंसीधर पंडा जब प्रेरित होकर वापस आए भारत को, वो दिल्ली या मुंबई को नहीं वापस आए, ना भी भुवनेश्वर को। वो बोले कि अगर मैं आऊँगा देश के लिए कुछ करने के लिए तो देश में सबसे जहाँ आवश्यक है इन ऐसे संस्थाओं के लिए मैं वहीं करूँगा। तो उड़ीसा में सबसे रिमोट एरिया वो एक ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है, वो कोरापुट ज़िला उसको कहते हैं। अभी वो इसका सेपरेशन हो गया है, अभी रायगढ़ ज़िला में आता है। वहाँ जाके उन्होंने उनका एलोइस का फैक्ट्री लगाया 1960 में से, और उनको बहुत सात आठ साल मेहनत करना पड़ा, फिर सफलता हासिल किए। और वो एक एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनी है जो लिस्टेड कंपनी है पचास साल से ज़्यादा, अभी साठ साल साठ साल से ज़्यादा।
और बीजू बाबू भी पहले एक इंडस्ट्रियलिस्ट थे, वो एक पायलट थे, फिर इंडस्ट्रियलिस्ट बने, कलिंगा ट्यूब्स उनका फ्लैगशिप कंपनी था। फिर वो राजनीति में आकर मुख्यमंत्री बने, कैबिनेट मिनिस्टर बने केंद्र में। और उनका जब बिज़नेस पे ध्यान नहीं रहा तो उनका कंपनी भी काफ़ी क्या क्या कहते हैं, काफ़ी बुरी स्थिति में आ गई थी।
लॉस मेकिंग हुई।
तो सेवेंटीज़ में वो बंद हो गया था और उनके रिक्वेस्ट पर मेरे पिताजी उस कंपनी को भी खरीद लिए। और ऐसा है कि तो मेरी दोस्ती नवीन के साथ या उनके जो भाई और बहन हैं, वो तो सेकंड जनरेशन की बात है। नवीन जिस घर में रहते हैं वो घर नवीन निवास, वो भी उनका पर्सनल गारंटी में उस टाइम हाथ से जाने वाला था।
नवीन निवास,
मेरे पिता उस कंपनी को लेकर बीजू बाबू के पर्सनल गारंटी अपने पर लेकर इस घर को मुक्त किए, ताही नवीन बाबू इस घर में आज रह पाते हैं। तो ऐसी ऐसी रिलेशनशिप थी। तो बीजू बाबू जब अंत में फिर दोबारा सीएम बने 90 से 95, और 95 में जब वो अचानक से हार गए, उनका बहुत पॉपुलैरिटी था और एक षड्यंत्र हुआ, चुनाव को डिले किया गया और वो हार गए।
क्या षड्यंत्र हुआ?
देखिए, उस उस साल मार्च पाँच जो उनके जन्मदिन पे जो रैली हुआ था चुनाव के लिए 1995 का, वहाँ इतना क्राउड, इतने भीड़ थे, तो सभी का वहाँ एक्सपेक्टेशन था कि दोबारा वो भारी मार्जिन से जीतेंगे। लेकिन चुनाव का जो डेट था उसको वहाँ के कुछ ब्यूरोक्रेट्स मिलकर यहाँ के दिल्ली में उस समय कांग्रेस सरकार थी, यूपीए सरकार, उसको डेट को शिफ्ट कर दिया।
कांग्रेस सरकार, यूपीए तो 2004।
हाँ, कुछ शिफ्ट हो गया और उस दौरान कई सारे डेवलपमेंट्स हुए। तो जब चुनाव हुआ कुछ महीने बाद तो बीजू बाबू हार गए। तो उस समय वो जब ऑपोजिशन में बैठे रहे थे, वो मुझे एक भांजा जैसे देखते थे और कई बार मुझे बुलाते थे उनको मदद करने के लिए। मैं उस टाइम पॉलिटिक्स में नहीं था।
आप तब तक पॉलिटिक्स में नहीं आए थे।
मैं एक उदाहरण दूंगा, मैं उस टाइम बिज़नेस में था और ये जो फिक्की, सीआईआई वगैरह उनमें मैं एक्टिव था और मैं उड़ीसा का सीआईआई चेयरमैन था और काफ़ी प्रयास करके एक बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एग्जीबिशन 1995 में मैं उड़ीसा में लगाया, भुवनेश्वर में, जो नॉर्मली दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई में लगता है, वो भुवनेश्वर में पहली बार लगा। बीजू बाबू उस टाइम ऑपोजिशन में थे, उसको देखकर उनको बहुत बहुत वो खुश हुए और मुझे बुलाए कि अरे मैं, तू इतना छोटा सा लड़का है, मैं नहीं जानता था कि तू इतना ऑर्गेनाइज कर पाता है, तो आके मुझे मदद कर। तो मैं थोड़ा थोड़ा समय उनके साथ देने लगा। और नहीं नहीं, वो वो बिल्कुल सीन में नहीं थे।
Naveen Patnaik तब तक पॉलिटिक्स में आ चुके थे, वो दिल्ली रहते थे।
नहीं, वो दिल्ली विदेश में रहते थे, वो तो पॉलिटिक्स में नहीं थे, सोशल सोशलाइट थे। तो मैं फिर धीरे धीरे, और उस टाइम बीजू बाबू जनता दल के एक फाउंडर मेंबर थे। उड़ीसा के जनता दल यूनिट बिल्कुल बीजू बाबू का कंट्रोल में था। और जो नेताओं के बारे में जिक्र कर रहा था, दिलीप राय, विजय महापात्र वगैरह, जो लिस्ट आपको दिया, वो सब उनके साथ जनता दल में थे। और फिर एक हवा बन रहा था देश में अटल बिहारी वाजपेयी जी का, ये 95-96 की बात है। और ये लग रहा था सबको, और हम उस टाइम हम सब बहुत नौजवान थे और बहुत उत्साहित थे कि अटल जी प्रधानमंत्री बनेंगे, देश का एक नया मोड़ आएगा। और उस समय आ, मेरे पिता अटल जी के भी बहुत करीब थे, आ, और मैं कई बार मुझे मौका मिला अटल जी के साथ मिलने के लिए, कई बार मुझे मौका मिला बीजू अंकल, अटल जी, आडवाणी जी के जब भेंट होता था, मैं कभी-कभी कमरे में हुआ करता था। और
So you had all the exposure and privilege to be in the same room.
एक just as a coordinating and helping, not in the participating, I was too young. पर uh, वो एक चर्चा चल रहा था कि एक फ्रंट uh, बनाना चाहिए, बीजू बाबू अगर अटल जी के साथ दें तो यहाँ से कांग्रेस को हटा सकते थे। इस चर्चा के बीच में बीजू बाबू सडनली गुजर गए 97 में, और फिर ये सब प्लान्स तो थोड़ा रुक गए। और फिर कई हम में से मिलकर, जिन जिन नाम मैं आपको बता रहा था, मिलकर प्रयास करके फिर Naveen Patnaik जी को लाकर वहाँ,
कैसे कन्विंस किया आपने उनको? You use the word socialite की वो तो सोशलाइट थे।
actually वो खुद, एक्चुअली बात ये था कि सबका कहना था कि वहाँ कोई बीजू बाबू के परिवार से होना चाहिए क्योंकि वो सिंपैथी वोट मिलेगा। वो गुजर गए थे, बाई इलेक्शन था उन्हीं के सीट के लिए, जनता दल के लिए,
अक्सा,
आस्का आस्का।
अस्का, सॉरी, हाँ।
तो पहले उनके बड़े बेटा जो है प्रेम पटनायक जी, उनसे बातचीत किया गया, लेकिन वो इंटरेस्टेड नहीं थे, वो मना कर दिए। वो जब इमरजेंसी के समय बहुत उनको कांग्रेस ने तंग किया था, तो वो पॉलिटिक्स की अंडरबेली वो देख चुके थे, वो उसमें से इंटरेस्टेड नहीं थे। उनके एक बहन भी थी, वो विदेश में रहती थी, जो लेखक हैं गीता मेहता जी। और फिर दोनों जब मना कर दिया तो जनता दल के किसी और को फिर टिकट देने के लिए तय हो गया।
किसको?
मैं नाम भूल रहा हूँ, कोई एक था वहाँ लोकल। और फिर सडनली परिवार से खबर आया कि नवीन चाहते हैं लड़ने के लिए। तो कोई उनके बारे सोचा नहीं था क्योंकि वो बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं थे इस चर्चा में, लेकिन वो आए और फिर टिकट चेंज करके उन्हीं को दिया गया जनता दल से, और वो जीते भी। और छः महीने जनता दल के वो एमपी रहे लोकसभा में
1998 के इलेक्शन के पहले तक।
97 जून से 97 दिसंबर तक। और लेकिन जब लग रहा था कि पहले तो हाँ, I was active with Biju Babu ना, बीजू बाबू गुजर गए तो जनता दल में मैं सदस्य नहीं बना था, लेकिन मैं I was part of the group who was coordinating and assisting.
You are active in politics then? हाँ, तो आप जनता दल में एक्टिव हो गए थे।
तो उस समय उस समय क्या हुआ कि पहले देवेगौड़ा जी रहे प्रधानमंत्री कुछ दिनों के लिए, और उस समय जब बीजू बाबू गुजर गए 97 में, उनके फ्यूनरल के लिए देवेगौड़ा जी आए थे। फिर उसके बाद कुछ उसी समय वो चेंज हो गया और गुजराल जी आए थे, उनका जो ग्यारहवीं होता है।
सीताराम केसरी ने समर्थन वापस ले लिया, फिर वो रस्साकशी नए सिरे से चली।
तो उस समय तो एक माहौल बन गया कि एक सब बीजेपी जाएंगे, जनता दल के जितने लोग थे वो सब बीजेपी जाने के लिए, वहाँ जो एमएलए उड़ीसा यूनिट के बारे में बात कर रहा था, वो राष्ट्रीय यूनिट में शरद यादव जी थे, वो बिल्कुल वो सोशलिस्ट बैकग्राउंड से थे, उनका बिल्कुल राय नहीं था उस समय बीजेपी के साथ हाथ देने के लिए, वो बाद में बना।
उड़ीसा यूनिट की बात कर रहे हैं आप।
तो इस टाइम क्या हुआ, जब एक माहौल बन रहा था, इसमें लीड दिलीप राय वगैरह ले रहे थे, जैसे मैं कहा मैं छोटे भाई की तरह वहाँ इन्वॉल्व रहता था। फिर pramod mahajan जी का एक असेसमेंट रहा कि सब जनता दल अगर मर्ज हो जाएंगे बीजेपी से, ये तो अच्छी बात है, लेकिन वोट ट्रांसफ़र होते होते 10, 12, 15 साल लग जाएगा, और उसी चक्कर में कांग्रेस फिर से वहाँ जीत के दोबारा वहाँ जानकी बल्लभ पटनायक कांग्रेस के बहुत चर्चित और बिल्कुल कुख्यात विख्यात सब कुछ, वो मुख्यमंत्री थे चौदह साल के।
जेबी पटनायक, विख्यात कुख्यात,
तो उस समय क्या हुआ, वो ये एक्चुअली एक स्ट्रैटेजी बना जिसमें pramod mahajan जी की प्रमुख भूमिका था, दिलीप राय जी का, मैं भी उसमें शामिल था, कि एक नवीन नहीं थे शामिल उसमें, कि रीजनल पार्टी बनना चाहिए और रीजनल पार्टी कोई बीजू बाबू के परिवार से ही लीड कर सकता है।
और नवीन भी।
तो नवीन बाबू को मनाया गया, वो पहले तो मान नहीं रहे थे।
Were you involved in that process?
Yes, I was very much involved in that process.
Tell us about that conversation.
उनका बीजेपी के खिलाफ बहुत सारे रिजर्वेशंस थे,
जैसे
जैसे जो दिल्ली के जो सो कॉल्ड सेक्युलरिस्ट माइंडसेट का होता है, जो समझते हैं कि सेक्युलरिज्म जो जो ब्रिटिश राज का अमल से इंडिया में एक पिकुलियर सेक्युलरिज्म रहा है कि केवल हिंदू मंदिरों को सरकार कंट्रोल करेगा, बाकी सब धर्म के धार्मिक स्थानों को उनके अपने अपने कम्युनिटी से कोई समिति संभालेगा। ये जो माइंडसेट कि आप अगर अपने आप को हिंदू कहो तो यू आर कम्युनल, ये एक माइंडसेट था, तो उनका एक इतराज़ था। लेकिन जब वो देखें कि ओवरवेलमिंग मूड था कि सबके अगर नई पार्टी नहीं बने तो सब बीजेपी चले जाएंगे, तो फिर उन्होंने, he was the founder, Naveen Patnaik became the founder, he was a Janata Dal MP if you remember, तो वो फाउंडर बने और बाकी सब उनके साथ बिल्कुल बीजेपी के मदद के साथ, हैंड होल्डिंग के साथ, और एस्टैब्लिश होने के तीन चार दिन के बाद ही गठबंधन घोषित हो गया और वो गठबंधन 11 साल चला। 98 इलेक्शंस भी जीते, 99 इलेक्शंस भी जीते, 2000 में विधानसभा की चुनाव भी जीते, 2004 में विधानसभा जीते, यहाँ लोकसभा में अटल जी का सरकार उस टाइम आ नहीं पाया। तो ऐसी स्थिति में बीजू जनता दल बनी थी।
थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड हो गया आखिरी में, सांसद बन गए, पार्टी बन गई, केंद्र में Naveen Patnaik मंत्री बन गए, आपका रोल क्या था?
नहीं, उनको मंत्री बनाने में रोल तो अटल जी का ही था।
नहीं नहीं, मंत्री बनाने में नहीं, मतलब how are you helping him?
I was I was assisting him like a close family member would assist, like one of the people involved in helping to set up the party would assist. Uh, यहाँ पार्टी कार्यालय चलाना, पार्टी के, एक उदाहरण दूंगा।
जी।
तो जैसे कि इस गठबंधन सरकार में अ, 98 और 99 से 2004 तक यहाँ सरकार रही, तो बीजू जनता दल में एक स्प्लिट हो गया 2002 में, और आ, हाँ, तो, तो बीजू जनता दल में वो जो स्प्लिट हुआ 2002 में, मैं उस टाइम राज्यसभा में 2 साल रह चुका था सांसद के रूप में।
द फर्स्ट स्प्लिट they call it.
राज्यसभा में हम दो ही थे, एक और हमारे ट्राइबल मेंबर थे और मैं ही था। लोकसभा में ये सब वरिष्ठ नाम जो मैं बता रहा था ये थे, Brajkishore Tripathi, Brajkishore, Dilip Ray को वो निकाल चुके थे उस समय, ब्रजकिशोर त्रिपाठी यहाँ मंत्री थे, अर्जुन सेठी अटल जी के सरकार में मंत्री थे, और बहुत सारे बड़े-बड़े नाम थे।
Dilip Ray, mister Mohapatra,
आ, सबके नाम जिक्र करना ज़रूरत नहीं है, सब थे, अभी भी हैं कई वरिष्ठ नेता, लेकिन नवीन बाबू मुझे दायित्व दिया इसको मैनेज करने के लिए, क्योंकि मैं कम उम्र का था लेकिन बिल्कुल करीबी था।
You were his most trusted lieutenant.
तो यहाँ उस समय स्पीकर थे मनोहर जोशी जी।
जी।
तो मनोहर जोशी जी के साथ बार बार आ, मिलना, यहाँ बड़े बड़े जो वकील हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर्स, उनके साथ बार बार मिलना, हमारे जो रूठ कर बीजेडी से जो कुछ सांसद अलग हो गए थे उनके साथ बार बार मिलना, बीजेपी के साथ बार बार मिलना और उसको फिर समाधान करना, ये एक उदाहरण था जो और और क्या हुआ कि उस कम उम्र में मुझे उड़ीसा का एनडीए कोऑर्डिनेटर बनाया गया और मैं फिर बीजेडी का पार्टी लीडर बना राज्यसभा में। और एज एनडीए कोऑर्डिनेटर मुझे कुछ सात साल आठ साल मौका मिला। अटल जी, अडवाणी जी, अरुण जेटली जी, सुषमा जी, राजनाथ जी, वेंकैया जी, pramod mahajan जी थे कुछ समय के लिए, और एनडीए के जो अन्य सब लीडर्स थे, जॉर्ज फर्नांडिस थे, उस टाइम तृणमूल को शरद भाई भी आ गए थे, और शिवसेना भी थे, अकाली दल भी थे, तृणमूल कांग्रेस भी थे, और उनके साथ रेगुलरली बैठना, और मैं I was much younger than anybody else, तो हर हफ्ता जब पार्लियामेंट होता था तो हर हफ्ता बैठना, जब पार्लियामेंट नहीं होता था तो लगभग महीने को दो महीने को एक बार बैठना।
जॉर्ज फर्नांडिस साहब और बाकी सब, शरद भाई भी आ गए थे तब।
बहुत कुछ सीखने को मिला।
इन बैठकों में सिर्फ गंभीर राजनीतिक चर्चा होती थी या इस तरह की अरे भाई कहाँ छुट्टी मना रहे हो, ये कुर्ता कहाँ, इस तरह की बातें भी होती हैं?
देखिए, गंभीरता तो होती थी क्योंकि बहुत गंभीर मुद्दों पर चर्चा होते थे और एनडीए को क्या निर्णय लेना चाहिए डिस्कशन होता था।
जी।
लेकिन गंभीरता शुरू होने से पहले जो पहले पंद्रह मिनट चाय बिस्कुट के आ, सभी जब उपस्थित होते होते
और वाजपेयी साहब की प्रिय समोसा और कचौड़ी,
<laughs> बहुत बहुत अच्छा माहौल था, बहुत बहुत कुछ सीखने को मिला।
आपने एक नेता का जिक्र किया बीच में, दिलीप रे, पहला जिसको कहा जाता है Naveen Patnaik की पहली पॉलिटिकल सर्जरी कि he can be a potential threat, he is representing the old guard, ensure that he leaves the party. क्या हुआ था?
देखिए, वो लेट बीजू अंकल के भी करीब थे। बीजू अंकल उनको मानते थे दिलीप राय जी को कि ये भी एक यंग डायनामिक है, और उनको काफ़ी प्रोत्साहित किए थे। तब कि यहाँ जब आ, आ, वो सरकार बनी थी देवेगौड़ा जी के नेतृत्व में, दिलीप राय जी यहाँ मंत्री थे।
तो वहाँ से उड़ीसा से षड्यंत्र हुआ, उनके खिलाफ काफ़ी सारे आरोप लगाया गया, उनके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया दिल्ली में उड़ीसा के नेताओं के ज़रिए।
उड़ीसा के जनता दल के नेता।
उड़ीसा के जनता दल के नेता जो बीजू जनता सॉरी जो उस टाइम बीजू बाबू से अलग होने लगे थे।
कौन थे ये नेता?
छोड़िए, रहने दीजिए, वो आजकल सब कांग्रेस और अन्य दलों में जा चुके हैं। और तो
ये जनता कसमसा जाती है जब आप नेता लोग बोलते हैं ना, छोड़िए कि भाई बता रहे हो तो ठीक।
तो तो सुनिए, तो क्या हुआ, तो आ, ये भी करीब थे, तो वो पहले शिकार बन गए।
जी।
और ये एक खास प्रैक्टिस है बीजू जनता दल में, कैसे किसी को आघात किया जाता है। तो वो एमओएस थे वाजपेयी जी के सरकार में, और Naveen Patnaik जी पहले कैबिनेट मिनिस्टर थे, फिर गए थे वापस उड़ीसा मुख्यमंत्री जाके मुख्यमंत्री बने थे।
स्टील मंत्री से, इस्पात मंत्री से वहां पे गए।
तो उस सुबह उनको नवीन निवास बुलाकर शरबत पिलाकर कहा गया था कि चलिए आज दिल्ली जाते हैं, आज आपका प्रमोशन <laughs> होने वाला है कैबिनेट मंत्री को। तो वो दिल्ली आकर पहुंचे तो उनको पता चला प्रमोशन की बात नहीं, उनको ड्रॉप किया जा रहा है। तो वो पहले शिकार बने थे 2000 में ही।
क्यों ड्रॉप किया गया?
वही आरोप कि उनका एम्बिशन है, ये सभी के बारे में इतने सारे नाम आपको उदाहरण दिया, सभी के खिलाफ वही आरोप कि सभी एम्बिशन है। जैसे मैंने कहा ना,
You were part of that political operation mister Panda.
not to drop these people, no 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 no, I was never part of any political operation to drop anybody. In fact when आप दिलीप आप दिलीप
सब तो यही कहते हैं कि नवीन क्या चाहते थे, ये दिल्ली में जय पांडा कम्युनिकेट किया करते थे। You were his voice.
I was not only uh, the BJD's voice, I was, as I told you, I was the crisis manager. Mm. But that came later. That came in 2002 when I told you the party split. और फिर उस समय मुझे नेता बनाया गया राज्यसभा में।
कौन कौन से नेता चले गए उस स्प्लिट में बाहर?
<laughs> uh, उस समय जो अलग हुए थे वो अभी भी बीजेडी में है। उस समय भर्तृहरि महताब, प्रसन्न आचार्य, Prasanna Prasanna Patsani, वो जाके उस समय स्पीकर मनोहर जोशी जी से दावी किया कि इन्होंने स्प्लिट कर चुके हैं और एक अलग नाम भी कुछ दिए थे, कुछ आ, मैं भूल रहा हूँ, जन मोर्चा, कुछ कुछ नाम भी देकर अलग आइडेंटिटी स्थापित करने के लिए कोशिश कर रहे थे।
These all are big leaders, tall leaders.
तो उसी समय, लेकिन वो अभी बीजेडी में हैं। मैं क्राइसिस मैनेजमेंट ज़रूर करता था, लेकिन किसी को हटाने का निर्णय मेरा कभी नहीं था। मैं I was too junior for that.
फिर भाजपा और बीजेडी, इनके अलग होने की क्या पृष्ठभूमि रही?
देखिए, भाजपा बीजेडी क्या हुआ कि विभिन्न कारणों से वहाँ बीजे बीजेडी कंसोलिडेट हो रहा था और वहाँ भाजपा उसी तरह का कंसोलिडेशन नहीं देख पा रहा था। और 2008 में एक घटना हुआ उड़ीसा में, स्वामी लक्ष्मणानंद का हत्या किया गया। वो एक आश्रम बना के कंधमाल जिला में कई सालों से वो उनके हिंदू धर्म के प्रचार कर रहे थे, कई लोगों को वापसी वापस हिंदू धर्म में ला रहे थे। उनका क्लैश हो गया वहाँ नक्सलाइट से और कोई अन्य वहाँ जो उनके खिलाफ जो काम कर रहे थे और उन हो सकता है मिशनरीज, लेकिन नक्सलाइट्स एंड अदर्स, और उसमें पॉलिटिकल एलिमेंट्स भी थे।
मिशनरीज,
तो उनका जब हत्या हुआ वहाँ रायट्स हुए थे और वहाँ जब रायट्स हुए थे बयालीस लोग, मुझे जो याद है उस समय बयालीस लोग कत्ल हुए थे। इस रायट्स के कोई वहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं डालते हैं सरकार पर। वहाँ सरकार बीजेडी की ही सरकार थी और यही मुख्यमंत्री थे। अम, उसके बाद जो एक्शन लिया गया वो बहुत सारे लोगों को लगा डिस्प्रोपोर्शनेट, कि वायलेंस दोनों तरफ से हुई थी। वहाँ जो मिशनरीज़ के कन्वर्जन एक्टिविटीज़ के ज़रिए विभिन्न कम्युनिटीज़ में वहाँ टेंशन था, तो ट्राइबल्स थे और अन्य कम्युनिटीज़ थे। तो जिस तरह का एक्शन लिया गया, बहुत सारे आरोप लगे कि ये सही ढंग से नहीं हो रहा है, ये एक साइड के ज़्यादा लोग ज़्यादा फोकस हो रहा है, दूसरे साइड पर ज़्यादा फोकस नहीं हो रहा है, ऐसा चल रहा था। तो उस समय बीजेपी में भी कुछ वॉइसेस थे, वो कह रहे थे कि तोड़ देना चाहिए था गठबंधन को।
कौन कह रहा था?
उस समय थे वहाँ लोकल लीडर्स थे जो वहाँ उस समय या तो उड़ीसा गवर्नमेंट में या तो यहाँ केंद्र सरकार में मंत्री रह चुके थे। तो नवीन ने बीजेपी लीडरशिप को बार बार आश्वासना दिया कि नहीं, गठबंधन नहीं तोड़ना चाहिए, और इंटरलॉक्यूटर के नाते उस टाइम pramod mahajan जी गुजर चुके थे, तो चंदन मित्रा जी को दायित्व दिया गया। तो ये चंदन मित्रा जी को वाइनिंग डाइनिंग करके घर में बिठाकर बिल्कुल मित्रता के साथ उनको कन्विंस कर दिया कि सब ठीक है, और अंतिम मुहूर्त में उन्होंने, Naveen Patnaik ने गठबंधन तोड़ दिया।
और जिस ढंग से उन्होंने तोड़ा, मैं था उनके साथ उसी दिन बैठा था। आडवाणी जी बार बार फ़ोन कर रहे थे और ये फ़ोन भी उठा नहीं रहे थे। मुझे बहुत बुरा लगा कि जो व्यक्ति इनको इतना प्रोटेक्शन दिया, इनको इतना समर्थन और प्रोत्साहन दिया, उनका फ़ोन भी वो नहीं उठा रहे थे। तो उसके बाद
क्या क्या बोला Naveen Patnaik ने आपको? आप लोग तो बहुत करीबी रहे हैं।
नहीं, कुछ बोले नहीं, सिर्फ लिए नहीं फ़ोन। मैंने रिक्वेस्ट किया था कि आडवाणी जी आप तोड़ भी रहे हैं तो गठबंधन तो अब जब आडवाणी जी फ़ोन कर रहे हैं तो बात कर लीजिए। वो बिल्कुल फ़ोन उनके नहीं लिए। और फिर वो जब बीजेडी अपने स्ट्रेंथ पे जीत गई 2009 में, फिर उसके बाद वो थोड़ा पार्टी में परिवर्तन होने लगा। उस समय प्यारी मोहन महापात्र थे, एक रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट। वो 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 बीजू अंकल के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे।
प्रेडेसेसर ऑफ पांड्यन। हम्म।
नहीं, ये इनका प्रेडिसेसर कहना ठीक नहीं होगा क्योंकि वो पार्टी संभालते थे, वो रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट थे। उनका कोई ऑफिशियल ओथ ऑफ सीक्रेसी नहीं था, उनका कोई जो सिविल सर्विस का नियम होते हैं, परंपराएं होते हैं, उन पर लागू नहीं था क्योंकि वो रिटायर्ड हो चुके थे। और वो बीजू जनता दल के अनऑफिशियल वर्किंग प्रेसिडेंट जैसे काम करते थे। वो उड़ीसा संभालते थे और जैसे आपने कहा मुझे दिल्ली में फेस माना जाता था।
कौन किस ज़िले में लगेगा, ट्रांसफ़र, पोस्टिंग, किसको ओबलाइज किया जाएगा, किसको पनिश किया जाएगा, किसको प्रमोट,
ज़रूर ज़रूर वो सब करते थे, लेकिन एक लक्ष्मण रेखा हुआ करता था सरकार और पार्टी के बीच में, जो होना चाहिए, जो सभी जो हमारे संविधान में और परंपराएं में है, वो लक्ष्मण रेखा होता था कि वो सेक्रेटेरिएट में नहीं बैठते थे, उनका पावर नहीं था डायरेक्टली कोई फाइल पर कुछ ऑर्डर देना। वो जितना तक सीएम को कन्विंस कर पाते थे कि ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, वो करते थे। लेकिन पार्टी में बिल्कुल उनका पूरा ताकत था, ये मैं मानता हूँ। आज की स्थिति अलग है। आज एक सर्विंग ऑफिसर जो आईएएस रूल्स में बाउंड है, उसके उल्लंघन में पार्टी भी चलाते हैं, चंदा भी कलेक्ट करते हैं, आ, सरकार भी चलाते हैं। ये इतना कि उड़ीसा में चर्चा बहुत हो रहा है कि सरकार कौन चला रहा है, ये एक मुद्दा बन गया है। जब हमारे भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जेपी नड्डा जी ने उड़ीसा गए थे, ये ये विषय को उठाया पब्लिक मीटिंग में कि चर्चा हो रहा है और मैं भी जानना चाहता हूँ यहाँ सरकार कौन चला रहा है, उसका जवाब नहीं मिल रहा है। ये तो मीडिया को पूछना चाहिए।
आपने प्यारी मोहन का जिक्र किया, उनका भी तख्ता पलट का एक कांड है बड़ा मशहूर। क्या हुआ था? नवीन बाबू बाहर गए,
देखिए, ज़रूर कुछ ना कुछ तो हुआ था। तो
आपको तो सब जानकारी है, थोड़ा दर्शकों को विस्तार से बता ही दें।
मैं बता रहा बता रहा हूँ बता रहा हूँ बता रहा हूँ। वो पार्टी के बैकरूम इंचार्ज होते थे और उस समय 2011-12 में वो फ्रंट में आने लगे। वो जिस तरह के आरोप मेरे खिलाफ कुछ लोग लगा रहे हैं जो गलत है, लेकिन उनके लिए लगा रहे थे और उसका कुछ प्रमाण भी था कि जाके ज़िलों में वो आ, मीटिंग्स करते थे और उनका होर्डिंग सबसे बड़ा होता था। तो एक बार सबसे बड़ा होता था।
नवीन बाबू से भी पढ़ा। हम्म।
तो एक बार मुझे नवीन ने कहा कि क्या ये सच है, तुम ऐसे कुछ फोटो वोटो आ रहा है, तुम ज़रा जाके चेक करो। तो मुझे भेजे थे, मैं गया था और एक दो जगह में मैं देखा। मैं अचानक जाके कोई जिला में बड़ा मीटिंग होता था, मैं पार्टी का भी एक उस टाइम नेता था, तो मैं जाके देखा और मैं सही ढंग से रिपोर्ट किया। तो वो विदेश जाने से पहले उनका आशंका भी था कि कुछ शायद हो सकता है।
कहाँ गए थे वो?
लंदन गए थे और हमने सब, मैं उन वहाँ बैठ के आश्वासन दिया उनको कि हम सब हैं, कुछ होगा नहीं, लेकिन हुआ।
हम्म।
ये तो सच है कि इनकी अनुपस्थिति में, नवीन के अनुपस्थिति में प्यारी बाबू और कई सारे विधायक एक होटल में इकट्ठे हुए रातों रात, और खबर था कि वो राज्यपाल से समय भी मांग चुके थे अगली दिन के लिए। लेकिन हम कुछ लग गए बिल्कुल उसको सिचुएशन को रिट्रीव करने के लिए। और जैसे पहले भी था, इस क्राइसिस में भी मैं फ्रंट फुट में था।
क्या उन विधायकों की क्या नाराजगी थी Naveen Patnaik से?
दूर था, वो उनको मिलने के लिए समय नहीं मिलता था। प्यारी बाबू सब कुछ करता धरता सब थे, उनका उनको टिकट वहीं से मिलता था, उनको इलेक्शन की फंडिंग प्यारी बाबू से मिलता था, उनके सब कुछ जो ऑर्डर्स मिलते थे वहीं से मिलता था, तो लॉयल्टी वहीं बन गया था। तो अभी भी वही स्थिति है। तो ये आश्चर्य की बात है कि अभी तो आप अगर जाके विधायकों को वहाँ पूछें, सांसदों को पूछें कि वो कितने बार मिल पाते हैं सीएम को, आ, आपको जो
You never raise this question Naveen, access control, availability.
उस टाइम तो नहीं था। उस टाइम उस टाइम ऐसा था, मैं थोड़ा थोड़ा अलग था। उस टाइम वो नवीन बाबू से मिल पाते थे, लेकिन डिसीजन होता था जो प्यारी बाबू एडवाइस करते थे। अभी क्या है, अभी मिल भी नहीं पाते हैं।
वो that coup attempt was unsuccessful
हाँ, it was almost successful, उसको रोका गया।
and then Naveen got back from London.
हाँ, when he came back from London it was still, he was very apprehensive, लेकिन संभाला गया। आपने थोड़ी देर पहले पूछे कि ये मित्रता कैसे टूट गया। मैं आपको जो विषय के बारे में बता रहा था कि 2017 में मेरा पर जो हमला हुआ, वहाँ स्थानीय बीजेडी के लोकल नेता प्रेस कॉन्फ्रेंस करके धमकी दी कि हम हमला करेंगे जय पंडा पर। और फिर मैं बोला कि मैं धमकी से नहीं डरता हूँ, जब एमपी, मेरे एमपी लैड फंड से ये प्रोजेक्ट बना है, मेरा अधिकार है जाके उसको उद्घाटन करना। मैं जब वहाँ गया, वहाँ उनके धमकी के वजह से पांच प्लेटून पुलिस फोर्स थे और वो खड़े रहे जब मेरे पर हमला हुआ। आज तक मैं ये हाथ पूरा ऊपर नहीं उठा सकता हूँ क्योंकि यह रोटेटर कफ मेरा फाड़ गया उस हमले के वजह से। ये पूरा लाइव टीवी पे पूरा कंटिन्यूअसली चला एक हफ्ते तक, और नवीन फोन तक करके मुझे नहीं पूछे कि तुम ठीक तो हो।
जबकि तब तक आप पार्टी में थे।
हाँ हाँ, मैं पार्टी का सांसद था। तो उस समय से मुझे लगा कि, और मेरे खिलाफ जो ये अफवाह फैला रहे थे, मैं कई बार उनके साथ बैठा। क्या होता था पहले सत्रह साल तक मेरे खिलाफ बहुत सारे अफवाह लगते थे, फैलाए जाते थे, और हम इस तरह के कि आप षड्यंत्र कर रहे हो, आप एम्बिशियस हो, आप अपने आप को सक्सेसर प्रोजेक्ट कर रहे हो।
जैसे किस तरह के?
और हम रात को डिनर के लिए मिलते थे और वही मुझे खुद बताते कि पता है तुम्हारे बारे क्या लेटेस्ट आरोप है, और हम उस हंसते थे उस पर कि ऐसे सब आरोप लगाते थे। लेकिन 2014-15 के बाद जब ऐसे सब कुछ लोग षड्यंत्र करने लगे, मैं कई बार मिला और I try to clear the air, लेकिन मैं देखा कि वो सुनने के लिए तैयार नहीं थे। पहली बार उनको शायद वो ग्रहण करने लगे
कब लगा आपको ये पहली मर्तबा
चौदह पंद्रह में।
आप लोगों की मुलाकातों का दौर कम हो गया?
मुलाकातों का दौर पहले पहले तो ठीक था, लेकिन जब मैं देखा कि वो पहले कोई ऐसे आरोप लगते थे तो वो मुझे बताते थे या मैं उनको बताता था और हम उसके बारे हंसते थे। वो हंसना मिलना वो कम हो गया और वो उसको सीरियसली लेने लगे। और फिर उसके बाद मेरे पर हमला हुआ और वो फ़ोन भी करके पूछे नहीं कि मैं देखा तुम पर पत्थर लगा, ठीक तो हो। उसके बाद मैं मुझे पता चल गया कि मैं यहाँ रह नहीं सकता हूँ, लेकिन फिर भी एक साल मैंने रहा। आ, लेकिन जब मेरे पिता गुजर गए जिनके वजह से मैं आपको बताया हूँ वो उस घर में आज रह पा रहे हैं, ना वो खुद आए ना बीजेडी के किसी को आने के लिए अलाउ किया। ये तो उसी दिन मैंने फिर तय कर लिया, मैं self respect is something I will not compromise, फिर मैं छोड़ दिया।
इमोशनली आपके लिए बहुत मुश्किल था, बिकॉज आपने जो चिट्ठी लिखी Naveen Patnaik को अपनी इस्तीफे की तीन पन्ने की, उसमें भी आपने इस चीज़ का जिक्र किया कि मेरे पिता का देहांत हुआ। और
बहुत सारे बहुत सारे बीजेडी के नेता आज भी मुझे आंख में आंख नहीं देख सकते हैं, क्योंकि मेरे पिताजी के जितना एहसान था जनता दल के लिए, बीजेडी के लिए, पचास साल के लिए, बहुत सारे अभी नेता हैं जो वो खुद या उनके पिता बेनिफिटेड हुए थे, और वो जब मेरे पिता गुज़र गए वो ना फ्यूनरल को आए, ना हमारी जो ग्यारहवीं होती है उड़ीसा में आए, देख नहीं पाते हैं आज भी मुझे। वो जब मिलते हैं चेहरा में लगता है कि थोड़ा शर्मिंदा होते हैं। और कई सारे नेता तो स्पष्ट रूप से मुझे कहे हैं कि हम हमें मना किया गया, हम आ नहीं पाए, हम बहुत दुखी दुखी हैं और शर्मिंदा हैं।
हमारे यहाँ बुंदेलखंड में पांडा साहब एक कहावत है कि हमी में भले ही ना जाओ पर गमी में ज़रूर जाना चाहिए। मतलब ये कि आपके गांव में दोस्तियां हैं, दुश्मनियां हैं, रिश्तेदारियों में भी कोई किसी को शादी में बुलाता है, नहीं बुलाता है, हमी मतलब खुशी का मौका। पर जब किसी के यहाँ गमी होती है तो वो सारी दुश्मनियाँ, भोलापन सब ख़त्म कर दिया जाता है, लोग जाते ज़रूर हैं। इतनी दुश्मनी हो गई कि गमी में भी आना जाना नहीं।
दुश्मनी तो मेरी तरफ से नहीं है, लेकिन उड़ीसा में भी ये परंपरा नहीं थी, और दोनों सुख में भी दुख में भी कोई राजनीति का दीवार नहीं देखता है। और ये केवल हमारे परिवार के लिए ऐसा किया गया, नहीं तो उसके पहले उसके बाद किसी के शादी में, किसी के जन्म में, किसी के देहांत में ऐसा किसी को नहीं रोका जाता है, कोई नहीं रोकते हैं, सब जाते हैं।
It's very personal now.
Very personal, very specific to our family. ठीक है, किसी कारण मेरे पर गुस्सा हो गए, अलग बात, वो ग्रहण भी कर लिए जितने सारे आरोप लगा रहा लग रहा था मेरे पर, लेकिन मेरे पिता का तो कोई इसमें गलती नहीं थी और जो उनके परिवार के लिए बहुत कुछ किए थे। वो बीजू बाबू और वो इतने घनिष्ठ थे।
आपके आलोचक कहते हैं कि जय पांडा बार बार इस चीज़ का ध्यान दिलाते हैं कि उनके पिता ने फाइनेंशियली और दूसरे तरीक़ों से पार्टी की, काडर की, नेताओं की किस तरह से मदद की। ये बोलना भूल जाते हैं कि bjiu patnaik के पावर में रहते हुए उनको किस तरह के फ़ायदे मिले।
देखिए, bjiu patnaik हमारे फैमिली के बहुत ही घनिष्ठ थे। मैं उनको बीजू अंकल ही बुलाता था। उनके प्रोत्साहन से हमारी फैमिली बहुत कुछ की है। उन्होंने मेरे फादर को कन्विंस किया 1959 में कि आप वापस आओ इंडिया, आप जैसे पीएचडी, आप जैसे टेक्नोक्रेट हमें चाहिए। तो उन्होंने ज़रूर प्रोत्साहन दिया, लेकिन कोई स्पेशल फेवर्स कभी नहीं दिया। उन्होंने ज़रूर प्रोत्साहन, क्योंकि बीजू बाबू खुद इंडस्ट्रियलिस्ट थे, वो जानते थे किस तरह के रेड टेप, किस तरह के गलत रूल्स एंड रेगुलेशंस इंडस्ट्री को रोकते हैं। तो ज़रूर बीजू बाबू के प्रोत्साहन के वजह से मेरे पिता बहुत कुछ आगे बढ़े। लेकिन आप देखिए, कोई स्पेसिफिक एडवांटेज बीजू बाबू कभी नहीं दिए।
और आपने बतौर सांसद और उड़ीसा में बतौर रूलिंग पार्टी के मेंबर रहते हुए अपनी कंपनियों को, चूँकि आप एक इंडस्ट्रियल बैकग्राउंड से आते हैं, फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश की, क्योंकि Naveen Patnaik ने ये इल्ज़ाम भी लगाया है ख़ास तौर पर रेलवे को लेकर। He said that he was shocked when he got to know, ये मैं वर्बेटम कोट कर देता हूँ।
पढ़िए पढ़िए पढ़िए। <laughs>
Naveen Patnaik कहते हैं, मैं Kendrapara में रेलवे के डेवलपमेंट पर काम कर रहा था, ये तट का एकमात्र ज़िला है जिसका कोई विकास नहीं हुआ। और तब एक पूर्व रेल मंत्री ने हंसते हुए कहा कि आप Kendrapara में रेलवे के विकास का काम कर रहे हैं, लेकिन आपके सांसद यानी कि जय पांडा को केवल अपनी माइनिंग कंपनियों के लिए रेलवे के डेवलपमेंट की चिंता है। ये सुनकर मुझे यानी कि Naveen Patnaik को झटका लगा।
देखिए, ये किसी ने उनके लिए एक टॉकिंग पॉइंट प्रिंट करके दे दिया, उन्होंने बोल दिया है, उनको बिल्कुल फैक्ट्स के बारे बिल्कुल कुछ पता नहीं है। पहले हमारे परिवार में कोई माइनिंग कंपनी नहीं है। हमारे कंपनी में metals, alloys and power plant companies हैं जिनके कैप्टिव माइनिंग है। वो माइनिंग में व्यापार नहीं करते हैं, अपने कैप्टिव यूज़ के लिए करते हैं। दूसरी बात, उसके इससे कुछ लेन देन नहीं है। मैं Kendrapara का जब सदस्य बना, मैं लोकसभा का सदस्य बना Kendrapara से 2009 में, मैं देखा उस समय Naveen Patnaik 9 साल रह चुके थे सीएम, और Kendrapara एकमात्र कोस्टल डिस्ट्रिक्ट था जहां रेलवे लाइन नहीं थी, और ये मेरा फर्ज बनता था कि वहां रेलवे लाइन बनाना चाहिए।
2009।
तो एक प्रोजेक्ट वहां 30 साल से पेपर में रुका हुआ था, हरिदासपुर पारादीप रेलवे लाइन। ये माइनिंग कंपनीज को माइन उनका ओर भेजने के लिए पारादीप, उससे हमारा कोई लेन देन नहीं है, हमारा कोई और नहीं जाता है, हमारे माइनिंग कोई हम व्यापार नहीं करते हैं, जो पारिवारिक बिजनेस है वो अपने आप अलग जगह पे यूटिलाइज करते हैं। तो इनके ये फैक्ट्स उनको पता नहीं है। दूसरी बात, ये मेरा फर्ज बनता, मेरा कर्तव्य बनता कि मेरे कंस्टिट्यूंसी में रेलवे लाइन बने। मैं 3 रेलवे मंत्रियों के साथ लगातार बैठा। सुरेश प्रभु रेलवे मंत्री थे, दिनेश त्रिवेदी रेलवे मंत्री थे और पीयूष गोयल रेलवे मंत्री थे। आप जाके उनसे बात करिए। Piyush Goyal on the record TV को बताए हैं कि ये रेलवे प्रोजेक्ट 30 साल से पेपर में बंद होके पड़ा था। जय पंडा जी बार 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 इसके रिव्यू करवा के ये रेलवे लाइन को एक्टिवेट किए और 2009 से जो काम शुरू हुआ वो 5 साल लगा और 6 साल लगा। 2019 में मेरे जब मैं माई मेरा लोकसभा का टर्म जब खत्म हुआ उसके 3-4 महीने के बाद ये कमीशन हो गया। इसमें मेरा कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है, ये पब्लिक का इंटरेस्ट में है एंड मैं इसमें गर्व लेता हूं। दोबारा अगर मौका मिलता तो वही काम मैं करता।
एक आपकी भी टिप्पणी है हमारे पास जिसमें आप कह रहे हैं कि मैं यहाँ, आप एलिगेशन लगा रहे हैं कि Naveen Patnaik को Kendrapara की चिंता नहीं थी, मुझे थी। मैं यहाँ पे बड़े प्रोजेक्ट्स लेके आया, जैसे स्टील मैग्नेट आएगा, लेकिन प्रोजेक्ट ठप हो गए क्योंकि लोग डर गए कि क्रेडिट किसे मिलेगा, और मुझे लगता है कि नवीन बचकाना व्यवहार कर रहे हैं। उड़ीसा में big ticket projects private players के, उनकी एक बड़ी अजीब सी हिस्ट्री रही है। वेदांता आता है, कोई और आता है, अनाउंसमेंट होते हैं, कंप्लीशन नहीं होता है। इसमें कई प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिस दौरान आप उनके बड़े क्लोज थे। तो क्या ये है, क्या मतलब प्रोसेस क्या रहता है वहाँ पे और क्यों नहीं हो पाते हैं? क्योंकि पोटेंशियल तो बहुत है, इतनी बड़ी कोस्टल लाइन है, पहली जो ज़रूरत है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है लगातार, मिनरल रिच है, लेबर इजीली अवेलेबल है। उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश के इलाके, ये वो राज्य हैं जहाँ का लेबर देश के दूसरे हिस्सों में जाता है, इंडस्ट्रियल लेबर के तौर पे काम करता है। तो कहाँ पे अटका हुआ है मामला?
देखिए, ये दुख की बात है कि bjiu patnaik जो खुद पहले एक इंडस्ट्रियलिस्ट रह चुके थे, वो इनका प्रयास जो था इंडस्ट्री लाने के लिए, he was ahead of his time. तो उस समय लिबरलाइजेशन नहीं हुआ था या शुरू हो रहा था, और वो जितना कोशिश किए उतने दौर पे इंडस्ट्रीज नहीं आ पाए, लेकिन वो लगातार कोशिश में लगे थे। यहाँ ये कोशिश नहीं हुई। मैंने उदाहरण दिया आपको कि इंडस्ट्री के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, और ये जो हरिदासपुर पारादीप रेलवे लाइन, मैं जब बना सांसद Kendrapara का, Naveen Patnaik 9 साल रह चुके थे सीएम, वो एक ये प्रोजेक्ट को शुरू नहीं कर पाए थे। लैंड एक्विजिशन में रेगुलर डिफिकल्टीज होती है उड़ीसा में। पॉस्को एक प्रोजेक्ट था, पोहांग स्टील कंपनी का, ये Kendrapara में नहीं, बगल वाले जगत सिंहपुर डिस्ट्रिक्ट में। उस समय भारत के इतिहास में सबसे बड़े प्रोजेक्ट तिरपन हजार करोड़ का, वो 10-12 साल उन्होंने प्रयास किया और उड़ीसा सरकार के खिलाफ इतने तंग आ चुके कि वो बंद करके चले गए। ऐसे वेदांत के खिलाफ तो राहुल गांधी जी से लेकर कई लोग लगे थे उनके खिलाफ। ये सही है कि मैं बहुत कोशिश किया विभिन्न,
एक कोई पोर्ट डेवलपमेंट का भी मामला था,
हाँ, तो मैं भी बड़े जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, मैं सबको रीच आउट किया कि आप आइए, यहाँ एक पोर्ट है नज़दीक में, और पोर्ट के लिए स्कोप है, रिवरिन पोर्ट महानदी पर, और रेलवे लाइन भी बन रही है, वो रेलवे लाइन का काम शुरू हो गया था। और बहुत प्रयास करने के बाद उस समय के चीफ सेक्रेटरी मुझे कहे कि नहीं, ये ऊपर से रोका जा रहा है क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि कोई प्रभावशाली नेता के इलाके में बड़े-बड़े इंडस्ट्री आ जाए।
क्यों?
इनसिक्योरिटी, इनसिक्योरिटी,
ये बताइए कि एक तरफ the way you are describing, खूब सारे उदाहरण देके कि इनसिक्योरिटीज थी, ये थी, वो थी, पर when we look at the electoral history तो साल दर साल Naveen Patnaik जीत रहे हैं, ही इज़ नेता नंबर वन, his parties, और अब तो वो कहते हैं कि हमने देखिए इस बार ज़िला पंचायत के चुनाव में, ज़िला परिषद के चुनाव में किस तरह का अभूतपूर्व प्रदर्शन किया। तो Naveen Patnaik और उनकी सरकार की फिर लोकप्रियता को आप कैसे एनालाइज करते हैं?
ये एक बहुत अहम सवाल आपने पूछा है। ये सच है कि वो 5 बार सीएम बन चुके हैं। पहली बार एक सिंपैथी वेव था bjiu patnaik जी के देहांत के बाद, और अटल जी का जो वेव शुरू हो गया था 96 97 से, वो पहली बार। उसके बाद ज़रूर उनको क्रेडिट देना चाहिए कि चतुर राजनीति कैसे किया जाए, जैसे कि ग्यारह साल बीजेपी के साथ गठबंधन रख के फिर एक समय उसको तोड़ देना, फिर उसके बाद एक प्रमुख कारण है जो चावल एक रुपए में दिया जाता था उड़ीसा में, तो इसकी क्रेडिट वहां, ये केवल उड़ीसा में नहीं अन्य भी कई प्रदेश में होता है कि केंद्रीय योजना का क्रेडिट कोई रीजनल पार्टी जब वो हाईजैक करने के लिए कोशिश करता है, उसके वजह से कुछ इलेक्ट्रल बेनिफिट्स भी मिलते हैं। तो आप अगर देखोगे तो ये कुछ तीन चार साल पहले की अरिथमेटिक है, एक रुपए पे चावल दिया जाता था लोगों को और पूरा क्रेडिट बीजेडी लेता था, जबकि बीजेडी का ये चावल का खर्चा था तीस रुपए किलो, उसमें से सत्ताईस रुपए आते थे केंद्र सरकार से, दो रुपए आते थे प्रदेश सरकार से और एक रुपए में बेचा जाता था। लेकिन पूरा पूरी क्रेडिट, ब्रांडिंग, मार्केटिंग सब बीजेडी के लिए होता था। और वैसे जो प्रधानमंत्री आवास योजना, वो भी केंद्र का योजना है, लाखों लोगों को घर मिलता है और उसमें लोकल ब्रांडिंग करके एक स्टेट का योजना लागू करके उसमें छापा लगा के क्रेडिट लेते थे। इन दोनों में इस साल, पिछले एक साल में काफी डिसरप्शन हुआ है। तो बहुत सारे ऐसे आरोप आ रहे थे, केंद्र सरकार ने कुछ सख्त कदम लिया जिसके वजह से जो प्रधानमंत्री आवास योजना का क्रेडिट स्टेट गवर्नमेंट लेने के लिए कोशिश करते थे, उनका अपना पोस्टर, अपना ब्रांडिंग लगाकर, वो अभी बंद हो गया है। दूसरी बात, ये जो चावल एक रुपए में दिया जाता था, अभी आप जानते हैं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के जरिया इक्यासी करोड़ लोगों को अभी अनाज दिया जा रहा है। कोरोना समय से ये एक्सटेंड बार बार होता जा रहा है और इसके मोडालिटीज भी आ, में परिवर्तन आए हैं। तो जो पैकेजिंग वगैरह अभी सेंट्रली होता है। तो अब क्या हुआ है, पिछले दो तीन महीनों में एक हाहाकार मच गया है उड़ीसा में, क्योंकि वो जो कह रहे थे कि ये हम दे रहे हैं आपको, वो दे नहीं पा रहे हैं, वो सीधा डायरेक्टली केंद्रीय सरकार के जरिए आके पहुंच रहा है विद सेपरेट पैकेजिंग। तो अब पिछले कुछ महीनों से उड़ीसा में लोग ये प्रश्न पूछने लगे हैं कि भाई ये तो आप क्लेम कर रहे थे कि घर आप दे रहे थे, आप क्लेम कर रहे थे कि चावल आप दे रहे हैं, और अभी आप अगर देखोगे उड़ीसा के राजनीति में प्रदेश सरकार ने अभी कंप्लेन करने लगे हैं कि केंद्र ने हटा लिया हमारा स्कीम, जबकि आप 20 साल से कह रहे हो कि ये हमारा स्कीम है, ये केंद्र का स्कीम नहीं है, और केंद्र अभी डायरेक्टली दे रहा है, तो आपको कोई इतराज नहीं होना चाहिए। तो मेरे ख्याल में ऐसे कई कारण हैं। एक और कारण है कि जब तक गठबंधन था, जब तक वाजपेयी जी का, आडवाणी जी का, अरुण जेटली जी का, pramod mahajan जी का प्रभाव था, उड़ीसा सरकार भ्रष्टाचार के खिलाफ और क्राइम हिंसाकांड के खिलाफ थे। पिछले दस साल में अगर आप देखोगे काफी कुछ बदल गया है। उड़ीसा में हिंसाकांड बहुत बढ़ गए हैं, भ्रष्टाचार के आरोप बहुत बढ़ गए हैं पिछले दस साल में। और इतना तक आप हर हफ्ता एक दो तीन ऐसे केसेस होते हैं जो कोई बालिका या कोई महिला, उनका गैंग रेप और मर्डर होता है, जिसमें कई सारे बड़े नेता बीजू जनता दल के इसमें शामिल हैं, वो इंगित हुए हैं, कोर्ट में उनके नाम गया है। और अभी-अभी कुछ, कुछ हफ्ते पहले आप देखे हैं कि एक सिटिंग कैबिनेट मंत्री प्रदेश सरकार का, उनका हत्या हुआ by a serving sub inspector of police. ये एक उड़ीसा एक नया मोड़ में चला गया। तो ये तो ठीक है कि बीजू जनता दल बहुत सक्षम रहे हैं, लेकिन उनके फाउंडेशंस अभी हिलने लगे हैं और जो अगर जाके वहाँ ज़मीनी स्तर पे कवरेज करें, ये आपको देखने के लिए मिलेगा।
आप ज़मीनी स्तर की बात कर रहे हैं, मैं ज़मीन की बात कर लेता हूँ। मामला कोर्ट में है और आपको हाई कोर्ट से राहत नहीं मिली है। आप पर राज्य सरकार ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि आपने अपने औद्योगिक हितों के लिए, दलितों के लिए, अनुसूचित जाति के लिए जो आरक्षित ज़मीन है उसको अपने ड्राइवर के ज़रिए खरीदवाया। लेन देन हुआ जिसका बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं है, पैसे के लेन देन का कि वैध तरीके से या वाइट मनी का लेन देन हुआ हो। आप इन सब के खिलाफ हाई कोर्ट गए, आपको रिलीफ नहीं मिला। ये पूरा क्या है मामला?
देखिए, ये आ, सन 2021 की, सॉरी 20 की बात है, सितंबर अक्टूबर की।
जी। जी।
सितंबर में जो हमारी एक परिवार से जुड़ा हुआ है मीडिया कंपनी है जो OTV, जो पहला प्राइवेट टीवी चैनल था उड़ीसा का, अभी 26 साल हो गया, 26 साल से पहला और शुरू से सबसे लीडिंग चैनल है।
OTV.
उसने किसी का एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कवर किया, कोई एनजीओ एक्टिविस्ट, एनजीओ एक्टिविस्ट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोले कि उस टाइम बाढ़ हुआ था और आरोप था कि मुख्यमंत्री बाढ़ को सर्वे करने के लिए जो हेलीकॉप्टर में गए वो केवल 8-10 मिनट की फ्लाइट थी, जबकि वो जो एरिया कवर कर किए हैं करके प्रेस रिलीज किया गया उसमें कहा गया था इतने सारे ज़िला उन्होंने कवर किया, जो हो नहीं सकता, पॉसिबल नहीं है।
पॉसिबल नहीं है।
तो ये किसी का प्रेस कॉन्फ्रेंस था, प्रेस कॉन्फ्रेंस इन्होंने दिखाया।
उसके खिलाफ सडनली 21 दिन में 21 केसेस दर्ज किया गया। जो कंपनी 23-24 साल से किसी भी कंट्रोवर्सी में नहीं था जमीन वमीन को लेकर, किसी भी कंट्रोवर्सी में नहीं था किसी इशू को लेकर, 21 दिन में जब 21 केसेस लगते हैं तो आपको ये महसूस होना चाहिए कि उसके पीछे कुछ इंटेंशंस होते हैं। 21 केसेस में से अधिकांश केसेस में ऑलरेडी वो कोर्ट से रिलीफ मिल चुके हैं। कई केसेस तो इस तरह के हैं कि बिल्कुल वो गैर कानूनी है जो केसेस दर्ज किया गया है, और कोई भी कानून या आइन का उल्लंघन नहीं हुआ है, मैं ये कॉन्फिडेंटली कह सकता हूं। जबकि ये मैटर के कोर्ट में है, मैं इस पर और कुछ नहीं कहूंगा, इतना कहूंगा।
अगर सब कुछ इतना क्लीन है तो आपको हाई कोर्ट से राहत क्यों नहीं मिली?
नहीं नहीं, ये ये देखिए, ये कोर्ट की मामला है। कोर्ट के प्रोसीजर होता है कि लोअर कोर्ट में पहले उसको डिसीजन हो, लेकिन हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में हमारे परिवार की विभिन्न संस्थाओं के खिलाफ बहुत सारे केसेस में राहत मिले हैं, बहुत सारे केसेस में।
बीजेडी के प्रवक्ता हैं डॉक्टर सस्मित पात्रा, उनका एक बयान मैं वर्बेटम पढ़ देता हूं। ओडिशा भूमि सुधार ओएलआर अधिनियम के मुताबिक ओडिशा राज्य में केवल दलित लोग दलित भूमि को खरीद सकते हैं। जग्गी और जय पांडा, आपकी पत्नी और आप ने अपने दलित ड्राइवर रवि शेट्टी का इस्तेमाल कर खुर्द जिले के सरुआ में 22 दलित किसानों की ज़मीन खरीदी, फिर उसी ज़मीन को अपने दलित ड्राइवर से ओआईपीएल कंपनी में ट्रांसफ़र करवा दिया। बाद में जब इन गरीब सीमांत किसानों को पता चला कि उनकी ज़मीनों को धोखाधड़ी से जय और जग्गी पांडा ने ट्रांसफ़र किया तो खुद कलेक्टर के पास शिकायत दर्ज कराई, जांच की गई, मामला उड़ीसा हाई कोर्ट में गया। 20 नवंबर 2020 को उड़ीसा हाई कोर्ट ने जय और जग्गी पांडा की याचिका को खारिज कर दिया। इस याचिका में दोनों ने हाई कोर्ट से एफआईआर और क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन को खत्म करने की अपील की थी। क्या आपके ये ड्राइवर हैं जिन्होंने ज़मीन खरीदी और इसका हस्तांतरण हुआ है?
मैं आपको ये कहूँगा कि ये ज़मीन कई पंद्रह सत्रह साल पहले खरीदी गई थी, अभी नए नहीं।
जी।
पंद्रह सत्रह साल जब किसी का कोई भी इतराज़ नहीं था, कोई कंप्लेंट नहीं था, कोई किसी को
2010 से 13 के बीच ये खरीद हुई थी।
नहीं, वो, वो टोटल एरिया जहां स्टूडियोज वगैरह लगे हैं, वो एक
ये जो फिल्म सिटी है आपकी, उसकी बात हो रही है?
वो फिल्म सिटी है OTV के, वो इंडस्ट्रियल एस्टेट एक है, Sarua industrial estate. Sarua industrial estate में बगल वाले लैंड को इन्होंने बिल्कुल लीगली खरीदे हैं। ये आरोप जो लगे हैं, मेरे पूरा विश्वास है, I have full faith in the judicial system, ये गलत आरोप है और ये गलत गलत साबित होंगे in due course. Court has its own process, I have nothing to say.
Panda साहब, मैं एक चीज़ समझना चाहता हूँ। हमने कई लोगों से बात की इस इंटरव्यू के पहले।
दो तरह के विचार सामने आए। एक, आपकी पत्नी, वो ये पूरा OTV नेटवर्क और पूरा ये जो मीडिया एम्पायर है, she runs. कुछ ने कहा कि ये जग्गी पांडा ने अपनी मेहनत से पूरा एम्पायर बिल्ड किया है and it will be injustice to her, और ये बहुत ही पितृसत्तात्मक रवैया होगा कि आप उस औरत की कामयाबी को ये कह के किनारे कर दें कि वो जय पांडा की पत्नी हैं, एक इंडस्ट्रियल और पॉलिटिकल फैमिली से ताल्लुक़ रखती हैं, इसलिए ये नेटवर्क इतना फला फूला। ये एक व्यू है। पर दूसरा व्यू ये कहता है कि जय पांडा Naveen Patnaik के सबसे क्लोज थे और इसलिए OTV की राह में आई हर बाधा को किनारे कर दिया गया। अपोनेंट्स जब केबल नेटवर्क था तो उनके तार काट दिए गए और स्टेट मशीनरी का भरपूर इस्तेमाल किया गया कि OTV स्टैब्लिश हो। तीसरा व्यू पॉइंट है कि यही OTV जब तक जय पांडा करीबी थे Naveen Patnaik के, इनको Naveen Patnaik में कोई कमी नजर नहीं आती थी, बस ऊपर ऊपर क्रिटिकल थे। जैसे ही जय पांडा अलग हुए, एकदम से OTV को अपनी जागरूकता का एहसास हुआ और वो बहुत क्रिटिकल हो गए। और आपके जो BJD के पुराने दोस्त हैं वो भी अब यही कहते हैं कि आप भारतीय जनता पार्टी के लिए एक पेड चैनल के तौर पर काम करते हैं। Your view point.
अच्छा, पहले आपका बहुत बड़ा रेपुटेशन है कि आप बहुत रिसर्च करके आते हैं और मुझे लगता भी है कि आप काफ़ी रिसर्च करके आए हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि आपके रिसर्च में थोड़ा कमी हो गई है। मैं आपको ध्यान दिलाऊंगा और मैं आशा करता हूँ उस पर भी थोड़ा आप रिसर्च करें।
जी बिल्कुल बताइए।
तो ये सही है कि OTV मेरी पत्नी की प्रयास से वो स्टार्ट करके 26 साल दिन रात मेहनत करके यहाँ तक लाए हैं। OTV पहला ओडिया टीवी चैनल था और 10-12 साल तक कोई और चैनल नहीं आया, तो किसी को दबाने का इशू ही नहीं था, क्योंकि 10-12 साल तक या 13-14 साल तक OTV एकमात्र चैनल था, क्योंकि मार्केट छोटी थी, नहीं आते थे। पहले तो नेशनल टीवी चैनल से कंपटीशन आए अन्य प्रदेशों से, और बाद में अभी पिछले 7-8 साल में अन्य टीवी चैनल आए। आप देखिए जरा टीआरपी रेटिंग्स पूरे इस 26 साल में, पूरे 26 साल में कोई एक भी हफ्ता नहीं है कि OTV के 1/3 लेवल के भी कोई और चैनल आया है। पहले तो 10, 12, 14 साल तो कोई थे ही नहीं, उसके बाद कोई 1/3 लेवल तक भी नहीं आया है। इसका कारण क्या हो सकता है? आपने कहा कि जब मैं BJD में था तो BJD का कुछ कमियां नहीं दिखती थी। मैं OTV का वकील नहीं हूं, आप जाके अलग से चेक कर सकते हैं। कई सारे दाल स्कैम, कई सारे chit fund scam, mining scam, coal scam, ये सब OTV ने पहले दिखाया जब मैं बीजेडी में था।
जी।
तो जो कहते हैं कि मैं बीजेडी में होते हुए OTV सही ढंग से न्यूज़ नहीं दिखाता था, ये गलत कर रहे हैं। आपकी अपनी रिसर्च से आप इसको चेक कर सकते हैं। इसी वजह से OTV ने नंबर वन रहा है। नवीन के साथ मेरा ये क्लियर अंडरस्टैंडिंग था कि OTV उसके प्रोफेशनल बेसिस पे चलती है, मैं उसमें दखल नहीं कर सकता हूं। और उनका एकमात्र रिक्वेस्ट था कि आपका OTV में जो है चार्टर लिखित रूप में कि आप दोनों साइड दिखाओगे, कोई एक साइड नहीं दिखाओगे, वो आप वो धर्म मेंटेन करना, मेरा कोई इतराज नहीं है।
ये Naveen Patnaik ने कहा।
Naveen Patnaik मुझे स्वयं कहा है कि देखो, जब कोई आरोप लगाता है बीजेडी के खिलाफ, उड़ीसा सरकार के खिलाफ, Naveen Patnaik के खिलाफ, आपको दिखाना होगा, आप दिखाओ, लेकिन आप ये जरूर इंश्योर करो कि बीजेडी का जो स्पष्टीकरण, भारत सॉरी उड़ीसा सरकार का जो स्पष्टीकरण, वो भी इक्वल टाइम पे दिखाया जाए। वो OTV का रिटर्न चार्टर है, इसीलिए OTV नंबर वन रहा है। अभी देखिए, पिछले आठ नौ साल से इतने सारे कॉम्पिटिटर आए हैं, ठीक है, अभी केबल वेबल का चक्कर नहीं है, सब अभी डिजिटल आ गए हैं, ठीक है।
बिल्कुल।
पिछले चार साल से बीजेडी से कोई OTV पे अपीयर नहीं करता है, वो बॉयकॉट कर रखे हैं। तब भी कोई दूसरा चैनल, उनके जो पेट चैनल कहते हैं आप, हैं दो चार, आप देख लीजिए, वो वन थर्ड लेवल को भी नहीं आ पाए। क्यों? अगर OTV केवल कोई पार्टी के पक्ष में काम करता तो लोग बोर हो जाएंगे। आप, आप एक पत्रकार हैं, आप अगर कोई एक पार्टी के पक्ष में हर बार दिखाएंगे, कोई एक पार्टी के खिलाफ हर बार दिखाएंगे, आप स्वीकार करोगे मेरे साथ आज कि आपके व्यूअर्स कम होने लगेंगे।
बिल्कुल।
तो OTV के व्यूअरशिप 26 साल से इतना हाई सबसे ज्यादा क्यों है, ये, ये थोड़ा और ज्यादा रिसर्च आप कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा।
एक मामला हमको बड़ा दिलचस्प लगा इस रिसर्च के दौरान, chandrani murmu और उनके एक मॉफ्ड वीडियो का प्रसारण OTV पर। क्या है ये प्रसंग? क्योंकि उन्होंने नाम लेकर इल्ज़ाम लगाए हैं बहुत डिटेल में।
देखिए, मैं उनके लिए वकालत नहीं करूंगा, आप अलग से OTV से कभी चर्चा करिए, क्योंकि मैं OTV का एडिटोरियल पॉलिसी में मेरा कोई,
आप उसकी पेरेंट कंपनी के चेयरमैन हैं।
मैं कोई पेरेंट कंपनी का चेयरमैन नहीं हूं, मैं शेयर होल्डर ज़रूर हूं, लेकिन मेरी, और मेरी पत्नी है उसकी एमडी। लेकिन आप जाके उनके एडिटर से बात करिए कि अगर हमारे फैमिली मेंबर से किसी से वो बात करते हैं क्या न्यूज़ चलाना है, आपको आप जाके चार्टर लिखित रूप से देखिए। मैं आपको ये कहूँगा, अभी अभी सुनिए, मुझे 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 आंसर, मुझे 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 एक जवाब देने दीजिए, मुझे एक जवाब जवाब दीजिए।
मिस्टर Panda, जब इस देश के एक निर्वाचित प्रतिनिधि आपका नाम लेकर इल्जाम, तो मैं आपका पक्ष जानूंगा ना। हाँ, मैं सुनने ही आया हूँ।
तीन दिन पहले OTV के खिलाफ एक और नया प्रिविलेज मोशन मूव किया गया है बीजेडी के ज़रिए विधानसभा में।
विधानसभा में
बात यह है कि हमारे भारतीय जनता पार्टी के नेता प्रतिपक्ष वहाँ जयनारायण मिश्र असेंबली में एक गंभीर आरोप लगाए। ती, तीन दिन चार दिन पहले की बात है। इस गंभीर आरोप में उन्होंने कहा है कि Naveen Patnaik के दो बहुत करीबी लोग इन्वॉल्व्ड हैं जो मंत्री का हत्या हुआ है। ठीक है, OTV और न्यू इंडियन एक्सप्रेस पर इन्होंने प्रिविलेज मोशन लगाए हैं। बाकी कई अखबार इसको या तो कवर नहीं किए, कई टीवी चैनल कवर नहीं किए, अगर जो भी कोई थोड़ा बहुत दिखाया उनके खिलाफ नहीं हुआ।
मैनेज हो गए।
ऐसे ये नया नहीं है, ऐसे कई बार वो पहले भी प्रिविलेज मोशन किए हैं कि आप क्यों दिखाए असेंबली में जो हुआ। ठीक है, और ऐसे भी आरोप हैं कि कोई एक स्टिंग ऑपरेशन या कोई लीक्ड सीडी जब बचता है आप क्यों दिखाए, दिखाना नहीं चाहिए आपको। क्या दिखाना चाहिए क्या नहीं दिखाना चाहिए ये कानून में है और पत्रकारों के एथिक्स में है। अगर उनका कोई इसके खिलाफ आरोप है तो वो कोर्ट्स में करना चाहिए, ऐसे पब्लिक आरोप नहीं। तो जब स्टिंग ऑपरेशंस होते हैं कई चैनल्स दिखाते हैं, जब लीक्ड सीडी आते हैं कई चैनल दिखाते हैं। इसमें कुछ आपके एथिक्स और परंपरा है, उसको फॉलो करना है। आप चेक करिए फॉलो हुआ है नहीं हुआ है। मैं आपको बिल्कुल दावा कर रहा, कर रहा हूं कि फॉलो हुआ होगा।
OTV की ऑपरेटिंग ऑफिसर Litisha Mangat, आपकी बेटी, डिजिटल साइड, उन्होंने भी यही कहा कि निराधार आरोप और एफआईआर दर्ज की जा रही हैं, सीनियर जर्नलिस्ट को बिना नोटिस या वारंट के उठा लिया गया है, हम जांच में सहयोग कर रहे हैं, लेकिन अगर वे हमारे पत्रकारों और दफ्तरों पर अकारण हमला करेंगे तो ये गलत है।
डिजिटल साइड में, डिजिटल ऑपरेटिंग,
हम बिना किसी आधार के उन्हें ऑफिस की तलाशी लेने या तोड़फोड़ करने से इनकार करते हैं।
ये तो सच है कि midnight knock,
Is it difficult for you to operate as a industrialist family now, क्योंकि आप अब आप उनके अपोनेंट हो गए हैं?
देखिए, जब मैं राजनीति में शामिल होने लगा 96 में, जब बीजू अंकल ने मुझे बुलाने लगे उनको मदद करने के लिए, वो पार्ट टाइम में कर रहा था। जब बीजेडी स्थापित हो गया, बीजेपी के साथ गठबंधन बन गया और 2000 में मैं सांसद में आया, उस टाइम मेरे स्वर्गीय पिताजी ने मुझे एक क्लियर कट ऑप्शन दिए कि देखो भाई, तुम दोनों मत करो, आप इंडस्ट्री में और पॉलिटिक्स में दोनों मत करो,
या तो कारोबार कर लो या नेतागिरी कर लो,
नेतागिरी कर लो। उस समय से मैं बिजनेस से हट गया।
आपके भाई शुभ्रकांत पांडा देखते हैं।
वो देखते हैं जो अभी फिक्की के प्रेसिडेंट बना है।
मैं तेरह साल था इंडस्ट्री में, पूरा पूरी शामिल था, इन्वॉल्व डे टू डे। 2000 से मैं हट गया। मैं कई कंपनीज में डायरेक्टर हूँ, मेरा जो फैमिली की शेयर होल्डिंग में मेरा जो हिस्सा है, है लेकिन मेरा कोई उसमें निर्णय नहीं है। मैं जब पहले आया पार्लियामेंट में, कई सारे ऐसे बिजनेस से आए हुए हैं पॉलिटिक्स में आए, जैसे कि विजय माल्या, नवीन जिंदल, लेट ललित सूरी, बहुत सारे। आ, बाद में राजीव चंद्रशेखर जी आए और भी अन्य लोग भी आए। इनमें से कई उदाहरण हैं जो बिजनेस भी करते रहे और पॉलिटिक्स में रहे। मैं इससे अलग होने के लिए मेरे पिताजी के आदेश के अनुसार मैं उस समय से बिजनेस से एक आर्म्स लेंथ डिस्टेंस रखा हूं। उस समय से फैमिली में चर्चा हो गई कि देखिए, हो सकता है कि आप कभी मेरे वजह से आप शिकार हो सकते हैं, लेकिन ये आपको डील करना पड़ेगा। तो मैं आपको एक चैलेंज देता हूं अभी।
जी।
मैं 19 साल पार्लियामेंट में रहा, 25 साल राजनीति में हूं। कोई एक उदाहरण निकालिए, कोई पॉलिटिशियन, कोई ब्यूरोक्रेट जिसके पास मैंने जाके कोई हमारे पारिवारिक बिजनेस के लिए सिफारिश किया हो। आप एक भी उदाहरण नहीं निकाल सकेंगे। ज़रूर मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में रेलवे लाइन के लिए मैं सिफारिश किया हूं, ज़रूर मैंने पोर्ट्स बनाने के लिए, कोस्ट गार्ड स्टेशन खोलने के लिए, बहुत सारे और विषय के लिए सिफारिश किया हूं, लेकिन हमारे परिवार से जुड़े हैं जुड़े हुए कोई भी व्यापार से आप अगर एक भी उदाहरण निकाल सकेंगे कि जय पंडा ने हमको फ़ोन करके या आके कहा कि ये मदद कर दो, नहीं मिलेगा। तो आपका सवाल का जवाब यह है कि ज़रूर जो संस्थाएं हमारे परिवार में मेरे से जुड़े हुए हैं उनको अभी पिछले चार साल से ही, उससे पहले कभी नहीं था कुछ।
हम्म।
और उससे देखिए, आप ये ध्यान रखिए कि हमारी पारिवारिक व्यापार बिजनेसेस जो हैं, इंडस्ट्रीज हैं, वो पैंसठ साल हो गए हैं। ये मेरे जन्म से पहले और मेरे राजनीतिक करियर से पहले ये जो दिक्कतें हैं ये पिछले चार साल के हैं,
जब से आप और नवीन अलग हो गए।
हाँ, तो उस मेरे पिता के आदेश के अनुसार मैं ना उनका कई सिफारिश किया और उनके जो अभी दिक्कतें हैं उनको विभिन्न प्रकार से फेस करना पड़ रहा है। मेरा केवल इतना कहना है कि कानून के मुताबिक आप जो करना चाहोगे करो, लेकिन आप भी एक पत्रकार के नाते आपकी घृणा आना चाहिए कि रात को तीन बजे जाके कोई पत्रकार को आप दरवाज़ा तोड़ के उठा लेते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए।
ये आप बार बार पृष्ठभूमि का जिक्र आ रहा है, आपके पिता मिशिगन में पढ़े, आप भी मिशिगन में पढ़ाई करने गए, तो फिर वो अमेरिका और जो अभी मैं पिछले दिनों Jamghat के लिए के कविता जी से बात कर रहा था, तो तेलंगाना के भी कंटेक्स्ट में यही कह रही थी, द ग्रेट डॉलर ड्रीम। तो वो आपके लिए वो प्रोसेस कैसा था, यूएस में जाके पढ़ाई कर रहे हैं, वहाँ काम कर रहे हैं, और फिर वापस यहाँ आना और पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होना, which is a mix bag. You had your own share of glory and your own share of challenges and political witch hunting as well. How was it?
देखिए, मेरे पिता जो जनरेशन के थे, the he was born pre independence, तो उन्होंने देखा इंडिपेंडेंस, उन्होंने वो जील था उनका देश को, देश के हित में काम करने के लिए, और बड़े-बड़े नेताओं के साथ उनको उनका मुलाकात भी हुआ विदेश में, और वो प्रेरित होकर वापस आए। हमारे परिवार में यही रहा। देखिए, मेरे माँ जो वो एक प्रोफेशनल फैमिली से आए थे, उनके पिता एक प्रोफेसर थे हिस्ट्री के, वो भी लंदन में पढ़े थे स्कॉलरशिप में 1923 में। वो फ्लुएंटली फ्रेंच बोलते थे, उनका भी बहुत बड़ा नाम था। वो और उनके एक प्रोफेसर दोस्त मिलकर संग्रह करने लगे जो लूट हो रहा था उड़ीसा के स्कल्पचर्स, आर्ट वगैरह मंदिरों से, और वो बन गया आज का उड़ीसा स्टेट म्यूज़ियम। तो हमारे परिवार में दोनों साइड से ये रहा कि हम जो भी हो, हम भारतीय हैं, हम उड़िया हैं, और हम गर्व लेते हैं इसमें, और हम at the same time world citizen भी हैं। मैं भी 10 साल विदेश में रहा, मेरे माता पिता भी रहे, अलग अलग समय में हमारे भाई बहन में से बहुत सारे सालों के लिए विदेश में रहे। अब भी मेरे दो बहन एनआरआई हैं। तो यहाँ मैं ये कहूँगा कि मेरा तो इरादा नहीं था वापस आने का किसी
क्या पढ़ाई कर रहे थे आप अमेरिका में?
जी,
अमेरिका में क्या पढ़ाई कर रहे थे आप?
तो मैं इंजीनियरिंग और कम्युनिकेशंस, मैनेजमेंट कम्युनिकेशंस पढ़ा था।
जी।
उसके बाद मैं फाइनेंस फील्ड में काम किया और मैं न्यूयॉर्क में रहता था।
कहाँ रहते थे? जी।
और फिर यहाँ मेरे पिताजी के कंपनी में उनके वो टेक्नोक्रेट थे, उनको ये कैसे मैनेज किया जाता है पॉलिटिशियंस को, ब्यूरोक्रेट को, वो पता नहीं था। तो उनको बहुत शिकार होना पड़ा जो उनको टारगेट कर रहे थे, तो उनको बार बार कोर्ट्स को जाकर रिलीफ लेना पड़ा। तो आप अगर देखोगे,
आप जेबी पटनायक सरकार की बात कर रहे हैं?
छोड़िए उनके जो लोग गुजर गए उनके नाम लेने ज़रूरत नहीं है, बहुत सारे थे, कोई एक दो नहीं। तो बार बार उनको कोर्ट्स को जाके रिलीफ लेना पड़ा, सुप्रीम कोर्ट से कई बार, हाई कोर्ट्स में से कई बार। और उस दौरान एक डिफ़िकल्टी था और मुझे वापस आना पड़ा और मैं 10-12 साल इंडस्ट्री में काम किया, जो मैं आपको बता रहा था पहले। तो उसके बाद मैं राजनीति में हूँ और हमारी परिवार की ओर से हम बिना प्रचार के समाज के लिए भी कुछ काम करते हैं। इसमें बहुत कुछ एक फिलॉसफी होता है।
क्या है फिलॉसफी जय पांडा का दर्शन?
देखिए, मेरा फिलॉसफी है कि मैं, जैसे मैंने कहा आपको कि महाप्रभु जगन्नाथ का बहुत आशीर्वाद रहा है हमारी परिवार पर, और मुझे राजनीति आने का ऐसा कोई मोटिवेशन नहीं है कि राजनीति से मैं पैसा कमाऊं। मेरा मोटिवेशन है कि समाज को कुछ वापस देने का। आ, मैं कई उदाहरण आपको दे सकता हूँ।
बताएं।
एक एक उदाहरण, आ, हमारे परिवार में आ, कोई स्मोक नहीं करते। बचपन से हमें बताया गया कि स्मोकिंग नहीं करना है, और बड़े होकर पता चला कि ये कितना डेंजरस होता है, लंग कैंसर होता है। और फिर मैं जब मुझे पता चला कि भारत एक सबसे पीड़ित देश है टोबैको की वजह से, लगभग 10-12 साल व्यक्ति भारत में हर साल मरते हैं स्मोकिंग रिलेटेड डिजीज़ से। तो मैं टोबैको के ख़िलाफ़ काफ़ी कैंपेन किया, मल्टी पार्टी सपोर्ट भी किया, पार्लियामेंट में भी उठाया, और आप जो पैकेट्स में देखते हैं बड़े बड़े वार्निंग साइन, ताकि लोगों को वार्निंग हो कि स्मोकिंग ना कर, बिल्कुल आ, ये एक उदाहरण है।
बीभत्स तस्वीरों के साथ।
मैं आपको कोस्ट गार्ड के बारे कह रहा था।
जी।
मैं जब पहले आया संसद में 2000 में, उस टाइम उड़ीसा का इलीगल इन्फिल्ट्रेशन शुरू हो गया था, जो आपने असम में देखा है दशकों के लिए, आप वेस्ट बंगाल में देख रहे हैं, उड़ीसा में शुरू हो गया, क्योंकि हमारा कोस्टल कोस्ट लाइन 500 किलोमीटर की है और बगल वाले देश में से, पड़ोसी देश में से नाव में चले आते थे। तो मैं 2000 से उठाना लगा पार्लियामेंट में कि कोस्टल, हमारा कोस्ट गार्ड का केवल दूर दूर से शिप से कंट्रोल नहीं होगा, कोस्टल कोस्ट गार्ड स्टेशन लगाना चाहिए। आ, कई साल लगा लेकिन बन गया, वो धीरे धीरे इफेक्टिव होने लगे हैं। ऐसे कई सारे मुद्दों पर मुझे आ, मैं संतुष्ट होता हूँ कि मैं इस पर प्रयास किया हूँ और कुछ प्रोग्रेस हुई है।
आप ऑल पार्टीज का जिक्र कर रहे हैं, मेरे सामने ये रूपा से आई आपकी किताब है, India Today India Tomorrow, where we are headed and how we will get there, edit by, edited by Baijayant Jay Panda. और इसमें मैं देख रहा हूँ, मेरी दिलचस्पी के विषय तो हैं ही कि अक्रॉस द पार्टी लाइन इसमें कंट्रीब्यूटर्स हैं, मणिकम टैगोर और सचिन पायलट हैं, निशिकांत दुबे और अनुराग ठाकुर हैं, कनिमोई, सुप्रिया सुले, लॉकेट चैटर्जी, ज्योतिरादित्य सिंधिया, हरसिमरत कौर बादल, ऑल दी गौरव गोगोई, अपराजिता सारंगी आपके होम स्टेट से। एंड then they से कि Jay Panda is very well connected. How do you manage this?
देखिए, ये सब मित्र हैं। राजनीति ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम उसको व्यक्तिगत कर दें। मैं आ, मेरा ये कोशिश रहता है, मैं राजनीति में होते हुए राजनीति से ऊपर जा पाऊँ। तो अक्रॉस द पार्टी लाइंस मित्रता होने का मैं समझता हूँ एक अच्छी बात है, इसमें कोई बुराई नहीं है। और ये जो किताब, आ, ये मेरा दूसरा किताब, मैंने इसको एडिट किया और विभिन्न दलों के जो सांसद रहें या नेता रहें, उन्होंने आर्टिकल्स लिखे हैं।
जी,
उनके जो विजन है, जो हम अमृत काल के विजन आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी हमें दिखा रहे हैं, इस पे हमारा एक विजन है, उनका कुछ अलग विजन हो सकता है। तो सबको जानना चाहिए, इसमें कोई आ, कोई किसी का हर्ज नहीं होना चाहिए, इतराज़ नहीं होना चाहिए कि उनका विजन क्यों हम दिखाएं। इसमें मैं स्पष्ट कर दिया हूं कि मैं हो सकता है सब उनसे सहमत नहीं हूं।
Yes, you have mentioned that.
I have mentioned that, but we should know there is nothing wrong in knowing what is it that uh, political opponent stands for. And इसमें कोई बुराई नहीं है कि पॉलिटिकल ओपोनेंट के साथ आप व्यक्तिगत रूप से भी बंधुता, मित्रता रख सको।
आपने नरेंद्र मोदी जी का जिक्र किया, क्या था बीजेपी ज्वाइन करने का प्रोसेस?
<laughs>
दे रीच आउट कि Jay you are having tough time there, और एज दे से कि आप ज्वाइन करने के काफ़ी बरस पहले से ही, कुछ लोगों ने ये भी कहा कि 2014 में जब नरेंद्र मोदी को मैसिव मैंडेट मिला तो जय पांडा को समझ में आ गया कि अब पॉलिटिक्स वैसी नहीं रही, अब बदल रही है, तो उनकी मेल मुलाकातों की भी खबरें आपके उस समय के लीडर को पहुंचाई गई। और फिर जब आप अलग हुए तो कुछ लोगों ने ये भी कहा कि आप अपनी पार्टी बनाने की सोच रहे थे और फिर आपने बीजेपी ज्वाइन की। Please tell us about that process.
तो ऐसा है, जैसे मैंने आपको बताया, 97 में जब बीजेडी बना, उस टाइम तो बीजेडी का कोई ऐसा नया पार्टी बनना चाहिए उसके चर्चा होने से पहले काफ़ी सब उत्साहित थे बीजेपी ज्वाइन करने के लिए, उसमें मैं भी शामिल था। जनता दल के वहाँ जो विधायक थे और अन्य युवा नेता थे, सब चाहते थे बीजेपी ज्वाइन करने के लिए। जैसे मैंने आपको कहा कि माननीय pramod mahajan जी ने ये स्ट्रैटेजी बनाया कि एक रीजनल पार्टी को हम समर्थन देकर बनाएं तो पॉलिटिकली सक्सेस जल्दी आ सकता है, BJP will keep growing.
Represent the regional identity and aspirations better.
No, it was basically to do with the the Janata Dal votes. For it to come to BJP it was still a work in progress. तो राइट फ्रॉम द बिगिनिंग मुझे जब बनाया गया एनडीए कोऑर्डिनेटर, मैं यहाँ दिल्ली में इतने साल तक जो अटल जी के और आडवाणी जी के नेतृत्व में हम बैठते थे सबके साथ, तो मैं एक परिवार का हिस्सा था। आप जितने सीनियर लीडर्स को पूछोगे, कुछ गुजर गए हैं, अरुण जी, सुषमा जी, लेकिन बाकी सब उस समय के लीडर्स आप पूछोगे, सब ये कहेंगे कि मैं उनके साथ रहकर, क्योंकि कॉमन विजन था उड़ीसा के लिए और देश के लिए, और वो इन्फ्लुएंस मेरे पर रहा जबकि कब बदला नहीं। तो एक मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई सारे लोग उनके रंग बदलते हैं, लेकिन मेरा जो रिटर्न रिकॉर्ड है, आपके पास मेरा किताब है, आपके पास ऑनलाइन सब रिकॉर्ड है, मैं क्या-क्या कहा हूँ, क्या-क्या लिखा हूँ।
जी।
आप कभी भी एक उदाहरण नहीं निकाल सकते हैं कि मैं बीजेपी के खिलाफ कुछ कहा। क्यों? क्योंकि उस चिंताधारा के साथ मैं शुरू से जुड़ा हुआ था, शुरू से, और शुरू से Naveen Patnaik भी उससे जुड़े हुए थे, और वो गठबंधन शुरू से ही बना था। तो ये गलत है अगर कोई कहते हैं कि 2014 के बाद मेरा
मेल मिलाप ज्यादा हो गया,
मेन मिला बोला, ये आपका पूरा रिकॉर्ड है, आप किताब पढ़िए। ऐसा हुआ कि 2014 में जब मोदी जी आके कई सारे निर्णय लेने लगे जिसके पक्ष में मैं 14 साल से था, मेरे लिए एक बहुत एक I was very happy and I was very inspired. आप एक, एक उदाहरण, छोटा सा उदाहरण, छोटा सा उदाहरण, आप मेरा किताब में देखोगे, रिकॉर्ड है 2014 से कई साल पहले मैंने जिक्र किया था कि ये जो लाल बत्ती कल्चर हमें बंद करना चाहिए, और मैं उदाहरण दिया था कैसे पूर्व हमारे राष्ट्रपति जी कलाम जी, उनका कोई प्रॉब्लम नहीं था कि वो फॉरेन जा रहे थे, उनका कोई सर्च करे, और मैं उनका उदाहरण देके कह रहा था कि ये हमारे लाल बत्ती कल्चर कम होना चाहिए, और मोदी जी आकर उस पर कदम उठाए। मैंने ऐसे कई पॉलिसीज के जिक्र किया था, कॉलम लिखता था, जैसे यूपी
जो आप कॉलम लिखते थे अपने उसमें।
यूआईडी के, आधार के। जब नंदन नीलेकनी शुरू किए थे, मैं उनके साथ कई बार मिलकर समझकर इसके पक्ष में बोलता रहा और ये एक आइडिया रुक गया था। जब मोदी जी आकर इसको बिल्कुल फुल स्ट्रीम अहेड किए, I was very excited. तो जो कह रहे हैं कि मैं चौदह के बाद बदल गया, वो बिल्कुल या तो उनका वो जानते नहीं हैं मेरा ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, या जानबूझकर गलत बात कह रहे हैं। तो प्रोसेस ऐसा था, जब वहाँ एक कोटरी बन गई और वो एक अलग दिशा में जाने लगे, करप्शन बढ़ने लगा, और मैं पर्सनली बात करने के बाद फिर स्तंभ भी लिखा कि बीजेडी गलत दिशा में जा रही है, इसको सुधारना चाहिए। फिर मेरे पर हमला हुआ।
वो दैनिक समाज अखबार में जो आपने उड़िया भाषा में एक लिखी थी टिप्पणी।
जी मैं उसमें बहुत प्रशंसा किया कि बीजेडी किस चिंताधारा से शुरू हुई थी और कैसे धीरे धीरे बदल रहा है और इसको सुधारना चाहिए। आ, मेरे तो आ, जैसे मैंने कहा, भाजपा के चिंताधारा से मैं शुरू से जुड़ा हुआ था, हम सब शुरू से एक साथ थे, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं था चर्चा होकर यहाँ आने के लिए। लेकिन ये सच है कि मैं जब बीजेडी छोड़ा, मैं आपको बताया कि वो एक व्यक्तिगत विषय पर, वो it was the last straw on the camel's back. लेकिन जब मेरे पर हमला हो गया था और उस टाइम से मैं माइंड मेकअप कर दिया था, मैं किसी पार्टी को इमीडिएटली ज्वाइन नहीं किया। अन्य पार्टीज़ भी मुझे काफ़ी कोशिश किए थे आ, उनको उनके साथ ज्वाइन करने के लिए, अन्य नेशनल पार्टीज़, रीजनल पार्टीज़, और मैंने कहा था कि मैं ओपन माइंड रखूँगा और मैं चर्चा करके देखा कि माइंडसेट में तालमेल नहीं हो सकता है। जो माइंडसेट मेरा बीजेपी के साथ शुरुआत से रहा है।
भाई साहब, आप थ्योरी में बता रहे हैं, जरा उदाहरण देके प्रैक्टिकल में बताइए। कांग्रेस की तरफ से कौन हरकारा आया संदेश लेके, भाजपा की तरफ से बातचीत किसने शुरू की? दर्शक ये जानना चाहेंगे ना ये होता कैसे है, क्योंकि आप सब लोग जो हैं, आप लोग हैं राजनेता, तो हमें आप लोगों का स्वरूप दिखता है भाषणों में, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में, तो अदर साइड हमें पता नहीं चलती कि असल में अंदर खाने क्या होता है।
देखिए, भाजपा में मैं आ, हमारे जो आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी को कई साल से जानता था।
कब मिले आप पहली बार?
शायद दो हज़ार या 2001 में अरुण जेटली जी के घर में एक दावत में, छोटी सी, पहली बार, और बार बार मैं मिलता रहता था।
तब वो सीएम बन चुके थे?
वो जस्ट सीएम बने थे। अच्छा। और उससे पहले भी इधर उधर कहीं भेंट हुआ होगा, लेकिन बातचीत नहीं हुई थी।
और मैं शुरू से इम्प्रेस था कि ये एक अलग किस्म के नेता हैं। मैं अरुण जी तो वैसे हमारे पारिवारिक संस्थाओं के वकील भी थे और वो हमारे परिवार से काफ़ी करीब थे। सुषमा जी को भी मैं अच्छी तरह से जानता था और बाकी सब नेताओं को तो अच्छी तरह से जानता था। तो सबसे भेंट हुई अमित भाई से, नड्डा जी से और अन्य दलों के बारे में जिक्र कर।
You reached out to them और they reached out to you और it was mutual?
Let us say it was mutual because uh, my my thinking was always nationalist. You can see that in my writings. And uh, the other parties जो मुझे रीच आउट किए, उनका जैसे मैंने कहा, मैं सभी दलों में मेरे मित्र हैं व्यक्तिगत रूप से, पॉलिटिकल ओपोनेंट हो सकते हैं, तो मिलना तो स्वाभाविक था, लेकिन मिलते हुए जो जो रीच आउट भी किए मुझे, वो मुझे काफ़ी जल्दी पता चला कि देखिए, मैं जहाँ जिस आइडियोलॉजी को मैं रिस्पेक्ट नहीं कर पाऊँगा, मैं वहाँ काम नहीं कर पाऊँगा। जिस व्यक्ति को मैं रिस्पेक्ट नहीं कर पाऊँगा, मैं उनके साथ काम नहीं कर पाऊँगा। यहाँ this is my home because I respect the leadership, I believe in the ideology of nation first. ये एकमात्र पार्टी है, ये थोड़ा आपको लगेगा स्लोगनियरिंग, लेकिन ये जो स्लोगन हम बार बार यूज़ करते हैं कि nation first, party second, self last, ये और कोई पार्टी नहीं कहती है।
आप पार्टी ज्वाइन करते हैं और 2019 में सबसे मुश्किल लड़ाई लड़ते हैं अपने राजनीतिक जीवन की अब तक की, और हार जाते हैं। आप लगातार कह रहे हैं कि मैंने सांसद के तौर पर Kendrapara में ये किया वो किया, फिर हार की क्या वजह रही?
एक प्रमुख वजह कि वो ज्वाइनिंग काफ़ी लेट हो गया, चार को, मार्च चार को शिवरात्रि दिन को, और मार्च ग्यारह को चुनाव घोषित हो गया।
मार्च 2019।
मैं जब बीजेडी छोड़ा था, मैं सोचा था कि एक दो महीने आत्मसमीक्षा करके, लोगों से मिलके, मित्रों से मिलकर चर्चा करके शायद जुलाई तक मैं निर्णय कर लूँगा। और अगर मैं जुलाई में ज्वाइन करता बीजेपी में, जो उस तरह का एक प्लानिंग भी था, नौ महीने तक मैं बीजेपी में होता। लोगों को समय लगता है जानने के लिए, कोई एक सिंबल से मुझसे जुड़ते थे, कोई अलग सिंबल आ गया। आप अगर उस नौ महीने के आप इंस्पेक्ट इंटरेस्ट चेक करें, जुलाई 2018 से मार्च 2019 मैं कोई पार्टी में नहीं था, लेकिन मैं पूरे उड़ीसा में घूम घूम कर पब्लिक मीटिंग्स करता था और लगभग 20-25 हज़ार लोग होते थे हर मीटिंग में, बिना कोई पार्टी, दो चार समर्थक, और अधिकांश जगह में केवल जीप के ऊपर खड़ा होकर शोल्डर वाला हैंड लाउडस्पीकर में, कोई बड़ा सा आयोजन भी नहीं था। 20-25 हज़ार हर जगह विभिन्न जिलों में होता था। अगर वो मैं बीजेपी के प्लेटफॉर्म में करता तो उसका कुछ अलग इम्पैक्ट होता। और Kendrapara में, Kendrapara के लोग मुझे बहुत बहुत प्यार दिए हैं। मेरा बिल्कुल कोई कंप्लेंट नहीं है, क्योंकि मैं लास्ट मिनट में वहाँ बीजेपी से खड़ा हुआ। आप एक ध्यान रखिए, Kendrapara का वोट शेयर बीजेपी का एक लाख से थोड़ा ज़्यादा था और मुझे मिला लगभग पाँच लाख। तो ये 10-20% की ग्रोथ नहीं, ये 400% की ग्रोथ हुई। और फिर भी जो कम पड़ गया,
डेढ़ लाख के लगभग से आप हारे उड़िया एक्टर मोहंती साहब से,
मैं हाँ, पहले से मैं दो ढाई लाख से जीतता था, लेकिन बीजेपी दूसरे नंबर में कभी नहीं थी वहाँ। बीजेपी काफ़ी पीछे, मैं छः लाख वोट लेकर जीतता था और करीबी दो नंबर में कांग्रेस थी और काफ़ी पीछे एक लाख, एक लाख दस पंद्रह हज़ार वोट में से बीजेपी तीसरा नंबर पे था।
कांग्रेस।
तो उसको क्लियर नंबर टू स्पॉट के लाने के लिए केवल 10-20% की ग्रोथ नहीं हुई, 400% की ग्रोथ हुई। और मेरा कंप्लेंट नहीं है इस वजह से कि वहाँ मेरे खिलाफ 102 विधायकों को लगाया गया। इत्तेफाक से मेरा चुनाव चौथा फेज में आ गया, तो जितने वहाँ विधायक फ्री हो गए हैं फेज़ वन, फेज़ टू, फेज़ थ्री के चुनाव में, एक एक विधायक को तीन तीन पंचायत को दायित्वों में रखा गया। और वहाँ इतने साल रहने के बाद प्रशासन में वहाँ बीजेडी के कार्यकर्ता के रूप में प्रशासन काम करते हैं। वहाँ कहा, उड़ीसा में कहा जाता है, आप तो जाके सुने होंगे कि हर जिला में कलेक्टर को कहा जाता है बीजेडी का वर्किंग प्रेसिडेंट और एसपी को ऐसा कुछ कहा जाता है। आ, ये बहुत सारे परंपराएं वहाँ तोड़ चुके हैं। और सबसे ये बात है कि Naveen Patnaik जो कभी भी 20 साल में नहीं किए थे, कहीं कैंपेनिंग के टाइम में जाके ओवरनाइट रुकना, वो Kendrapara में जाके तीन रात रुके केवल मेरे खिलाफ कैंपेनिंग करने के लिए। बहुत सारे कारण थे, लेकिन मेरे Kendrapara के लोगों के के खिलाफ कोई शिकायत नहीं है। उन्होंने मुझे जितना प्यार दिया है मैं कभी भी उसको रिपे नहीं कर पाऊँगा।
So before I ask one last question related to Odisha and then we'll uh, switch to uh, policy issues जिस पर आप लगातार लिख रहे हैं, क्या भारतीय जनता पार्टी के नेता धर्मेंद्र प्रधान को जय पांडा के भाजपा में आने के बाद किसी भी किस्म का खतरा महसूस करना चाहिए?
बिल्कुल नहीं, क्योंकि देखिए धर्मेंद्र प्रधान मेरे बहुत पुराने मित्र हैं और शायद उन्होंने भी मेरे किताब में आर्टिकल लिखे हैं। हम मिलकर बहुत कुछ काम भी किए हैं। आ, मैं कई सारे आ, जैसे ऑल पार्टी डेलीगेशंस को ट्रैक टू डिस्कशंस के लिए लेता था, यूएस में, जापान में, अन्य देशों में। धर्मेंद्र जी भी मेरे साथ उनमें पार्टिसिपेट किए हैं। और ज्वाइनिंग के प्रोसेस में ये कोई आ, ये नहीं था कि हाँ हम तो पुराने मित्र हैं सब ठीक रहेगा। इस पर एक्सप्लिसिट चर्चा भी हुई है।
अच्छा, आप और धर्मेंद्र प्रधान एक कमरे में बैठे और बात हुई कि भाई आगे कैसे क्या रहना है।
ना केवल उतना, हमारे सीनियर नेताओं के साथ भी चर्चा हुई है कि देखिए हमारे कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं होना चाहिए। वो भी एक बड़े चेहरे बन गए हैं, मेरा भी अपना एक पोजीशन है, तो personal friendship should also be political friendship. तो ये मैं बिल्कुल स्पष्ट कर चुका हूं कि मुझे, मैं भारतीय जनता पार्टी में पूरी तरह से शामिल हुआ हूं। मुझे जो दायित्व दिया जाएगा, जो कुछ भी,
अभी आप राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं,
मैं अभी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हूं, कुछ प्रदेशों का इंचार्ज हूं और कुछ अन्य वेरियस इनिशिएटिव्स के ऑल इंडिया कोऑर्डिनेटर भी हूं।
दिल्ली और असम प्रभारी हैं।
मुझे जो दायित्व दिया जाएगा मैं दिल से पूरी तरह से करूंगा। और भारतीय जनता पार्टी में किसी और को जो कुछ दायित्व दिया जाए मैं पूरी तरह से दिल से समर्थन करूंगा। तो कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है,
Dharmendra Pradhan should not feel threatened.
Absolutely not.
आपकी ये किताब है एक दूसरी, Lutyens Maverick, ground realities, hard choices and tomorrow's India. आपके तमाम अखबारों को लिखे गए कॉलम इसमें संग्रहित हैं। आ, इसमें आपने ट्रैक टू डिप्लोमेसी और उसके लिए किए जा रहे प्रयासों का बहुत जिक्र किया है, थोड़ा उसके बारे में बताइए, because you were part of that, you were involved in that. जैसे भारत और अमेरिका के बीच रिश्ते, सांसदों का वहाँ पे जाना, पाकिस्तान को लेकर आपकी कुछ टिप्पणियाँ हैं और दूसरे देशों को लेकर, how does it work and what was your role in it?
तो मैं पढ़ा था इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट, लेकिन जैसे मेरे एक ग्रैंडफादर वो हिस्ट्री के प्रोफेसर थे और मैं uh, पढ़ने का बहुत शौक़ है मेरा।
जी।
हर साल मैं कम से कम चालीस चालीस से पचास किताब पढ़ता हूँ नॉन फिक्शन। और राजनीति में आने के बाद, खास करके सांसद बनने के बाद जो मौका मिला फॉरेन पॉलिसी के साथ, केवल फॉरेन पॉलिसी नहीं, मैं चार पांच विषय पर फोकस करता हूँ। इकोनॉमिक इश्यूज, अर्थनीतिक विषय पर, शिक्षा, स्वास्थ्य, टेक्नोलॉजी और फॉरेन पॉलिसी। तो फॉरेन पॉलिसी में जो मौका मिला ये मेरे लिए बहुत, I enjoy it. तो कम से कम मैं पचहत्तर ऑल पार्टी डेलीगेशंस में भाग लिया हूँ फॉर ट्रैक टू डिस्कशंस, कई देशों के साथ, यूएस के साथ, Singapore, Japan, Australia, South Korea, Pakistan, China. और मुझे मौका मिला लगभग पचास ऐसे ऑल पार्टी डेलीगेशंस का अध्यक्षता करने का। तो पाकिस्तान में चार या पांच बार गया हूँ और उस समय पहले पहले मैं जब इतना संसद में एक्सपीरियंस नहीं था, मुझे भी लगता था कि शायद कुछ आ, क्या बोलते हैं, समझौता बन सकता है। फिर मैं बार बार वो देखा कि उनका जो सिस्टम है,
मिलिट्री के वेस्टेड इंटरेस्ट,
जो मिलिट्री के वेस्टेड इंटरेस्ट, देखिए प्राइवेटली वहाँ पॉलिटिशियंस जो आपस में बात करते हैं बिल्कुल लॉजिकल बात करते हैं प्राइवेटली, लेकिन पब्लिकली वो कुछ नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनका कंट्रोल कहीं और है। और मुझे भी फिर कई बार ऐसे उनके ट्रैक टू में बैठने के बाद ये समझ में आ गया कि ये जो अमन की आशा तरह की इनिशिएटिव, ये केवल हमें ऑफ गार्ड रखने के लिए, वो सचमुच में फंडामेंटली कुछ चेंज करने वाले नहीं हैं। और इसी वजह से वो आज इस हाल में पहुंच गए हैं कि दिवालिया होने जा रहे हैं किसी भी दिन। और पाकिस्तान का एक फंडामेंटल जब तक इंट्रोस्पेक्शन नहीं होता है उनका, it's very difficult to have any rapprochement with them.
एक कॉलम में आपने राज्यसभा को लेकर, आप खुद उसके दो टर्म मेंबर रहे, बड़ी दिलचस्प टिप्पणियां की हैं कि राज्यसभा अवरोधक की तरह ना रहे। एक आपने ब्रिटेन और इटली के उदाहरण दिए कि किस तरह हाउस ऑफ लॉर्ड्स की क्रमशः ताकत घटाई गई। फिर आपने सेनेट का भी उदाहरण दिया कि कैसे वहां चुने गए। तो क्या रिफॉर्म्स होने चाहिए?
देखिए, हमारी यहाँ खास करके विपक्ष दलों का एक एटीट्यूड बन गया है कि वो विपक्ष में रहते भी वो देश कैसे किस दिशा में जाना चाहिए वो डिसाइड करें। लोकतंत्र ये नहीं होता है। लोकतंत्र होता है लोग ने, लोगों ने, जनता ने किसी को भरोसा में लेकर उनको दायित्व में रखे हैं। हालांकि वो उसमें कोई चेक्स एंड बैलेंसेस होनी चाहिए। तो उसीलिए दो बाइकैमरल हाउस होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा। तो इस पे मैं काफ़ी स्टडी करके ये निकाला कि देखिए हर कोई, हम तो अकेला लोकतंत्र नहीं है, अन्य लोकतंत्र भी हैं। ये जो सिस्टम है कि प्राधान्यता किसका होना चाहिए, प्राइमेसी किसकी होनी चाहिए? पॉपुलर will, popular mandate, जो जनता की राय, या उनको चेक देने के लिए कोई एक हाउस। तो बाकी सब देशों ने यह किया है कि ultimately people's will must prevail. तो हमने जब पहले पार्लियामेंट शुरू किया था तो इंग्लैंड में कुछ अलग परंपरा था। वहां के हाउस ऑफ लॉर्ड्स जो इलेक्टेड नहीं है वो कोई भी लेजिस्लेशन को रोक सकते हैं, लेकिन उन्होंने 20वीं सदी में इसमें बदलाव लाए कि उनका जो अनइलेक्टेड, जो पॉपुलरली इलेक्टेड नहीं है, जनता से इलेक्टेड नहीं है, अपर हाउस ऑफ लॉर्ड्स, वो कोई भी कानून को स्लो कर सकते हैं ताकि आप धैर्य से सोच समझकर कानून बनाएं, जल्दबाजी में नहीं, लेकिन रोक नहीं सकते हैं। तो हमारी जो राज्यसभा के परंपरा रहा है वो नाइनटीन्थ सेंचुरी इंग्लैंड का है कि ये जनता से इलेक्टेड, ये वेस्टमिंस्टर मॉडल, ये जनता से इलेक्टेड नहीं है, लेकिन ये कानून को रोक सकते हैं।
Westminster model,
लेकिन अमेरिका में सेनेट भी पॉपुलरली इलेक्टेड है, जनता से इलेक्टेड है, और जहां जनता से इलेक्टेड नहीं है जैसे कि यूके, वो स्लो कर सकते हैं, रोक नहीं सकते हैं। तो मेरा कहना यह है कि हम बहुत सारे मामले में जो चर्चा करके निर्णय लेना चाहिए छह महीने में, एक साल में, हम दस को लगा देते हैं, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, तीस साल लगा लेते हैं। जैसे जीएसटी बीस साल डिले हो गया, कितना आज फायदा मिल रहा है देश को।
selling Air India, आपने लिखा भी है महाराजा मस्ट गो।
मैं देखिए, हर साल या दो साल पार्लियामेंट को बिल आता था कि एयर इंडिया को 6000 करोड़, 8000 करोड़ टैक्स पेयर्स मनी देना चाहिए। क्यों भाई, जब इतने सारे प्राइवेट एयरलाइन आ चुके हैं, हमें उनको एक पैसा भी देना नहीं पड़ता है। तो ये ये देश का पैसा है, आपका पैसा है, टैक्स पेयर्स का पैसा है। तो मेरा ये कहना था कि जितने आधुनिक लोकतंत्र हैं उनके जो बाइकैमरल सिस्टम है, दो हाउसेज हैं, तो जो अनइलेक्टेड या इनडायरेक्टली इलेक्टेड हाउस है जैसे कि हमारे राज्यसभा, उनका ज़रूर अधिकार होना चाहिए कि वो लोअर हाउस कोई कुछ चीज़ जल्दबाजी में ना करे, थोड़ा ब्रेक अप्लाई करे, लेकिन पूरा रोक ना सके। यही है मेरा राय, कंपैरिजन करके अन्य देशों के साथ मैंने कहा था।
आपने कई विषयों पर टिप्पणी की है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन से लेके ब्लास्फेमी को लेके, अगर लॉ बन रहा है किसी स्टेट में, डिसइन्वेस्टमेंट को लेके, मॉडर्नाइजेशन को लेके। एक विषय पर आपने लिखा जो विमेन रिजर्वेशन से जुड़ा हुआ है। ये देवेगौड़ा साहब के ज़माने में भी आया, ये वाजपेयी साहब के ज़माने में भी आया, ये यूपीए में भी इस पर बातचीत हुई और अभी भी चल रही है। कहाँ अटका है? क्यों पुरुष सांसदों की भरमार वाले दोनों सदन ये तय नहीं कर पा रहे हैं कि कम से कम जिस तरह से पंचायत के स्तर पर हुआ है तैंतीस फीसदी सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित कर दी जाएं?
कुछ कुछ प्रदेशों में 50 प्रतिशत महिलाओं के लिए पंचायत चुनाव में रिजर्व्ड हैं। जब ऐसे रिजर्वेशन में ऐसा नहीं है कि रिजर्वेशन कोई लाइट स्विच होता है, वो करने से इमीडिएटली महिला आगे बढ़ जाते हैं। पहले एक दो बार चुनाव में भी कुछ प्रॉब्लम होता है। आप ज़रूर ये सुने होंगे, कई प्रदेशों में एक फ्रेज़ यूज़ किया जाता है, सरपंच हो सकती है महिला लेकिन चलाते हैं सरपंच पति।
प्रधानपति।
<laughs> वो सरपंच पति करके कोई संविधान में हमारा पद नहीं है, लेकिन होते हैं।
हाँ,
लेकिन क्या होता है, दो बार तीन बार तीन साइकिल चुनाव होने के बाद महिला निकलने लगते हैं आगे और वो असर्ट करने लगते हैं अपने आप को। तो ये एक, लेकिन कंसेंसस से होना चाहिए, ये तो कोई बुलडोज करके नहीं कर सकते हैं। तो इसके कई फॉर्मूलाज लाए गए हैं। कुछ पार्टीज कह रहे थे कि पहले आप करिए कि आप पार्टीज में जो टिकट देते हैं उसमें तैंतीस प्रतिशत रिजर्वेशन रखिए। इसके खिलाफ कुछ पार्टीज हैं, इसके खिलाफ कुछ एक्टिविस्ट भी हैं कि आप जो हारने वाले सीट महिलाओं को दे दोगे। भाई कोई हारने के लिए कोशिश नहीं करता है। जो कुछ भी कानून बने, जो कोई भी पार्टी उस सेट ऑफ रूल्स को लेकर कैसे मैक्सिमम बेनिफिट निकालेंगे, कैसे जीतेंगे, उसी तरह वो काम करते हैं। तो कई सारे कई सुझाव हैं, मैं कह नहीं पाऊंगा कि अल्टीमेटली इसमें क्या होगा, लेकिन ये तो एक लाइव इशू है।
you are up for it?
देखिए, personally I have seen both plus and minus of women's reservation, तो it has to be a decision that party has to take.
मैं आखिरी में, it's a purely political interview, पर दो पर्सनल सवाल पूछूंगा आपसे। उन एक व्यक्ति और एक मशीन के बारे में जो मुझे बताया गया कि साहब all said and done Jay Panda इनसे बहुत प्यार करते हैं। एक तो आपकी पत्नी जागती Jagi Mangat Panda और दूसरे आपके हेलीकॉप्टर।
<laughs>
ये सही राय है आपके बारे में?
ये सही है। देखिए, मैं जब बहुत कम उम्र का था, सेवेंटीज़ में, सत्तर के दशक में, उस टाइम के जो फिल्में होते थे, अमिताभ बच्चन जी, राजेश खन्ना जी, एक पिक्चर मैंने देखा था आराधना, और उसमें एक सीन है जो राजेश खन्ना जी के एक कैरेक्टर हैं, वो एयरफोर्स पायलट यूनिफॉर्म पहन के, हेलमेट पहन के निकल रहे हैं प्लेन से, और मैं कुछ छः आठ साल का बच्चा होगा उस समय से मैं बिल्कुल क्लियर हो गया कि मैं मुझे पायलट बनना है। मैं वैसे तो एयरफोर्स में नहीं जा पाया क्योंकि मेरे आ, मैं ग्लासेस पहनता हूँ, लेकिन सिविलियन फ्लाइंग में ऐसा कोई रोक नहीं है, मुझे पता नहीं था। जब मैं अमेरिका में कॉलेज में था उस टाइम पता चला कि सिविलियन पायलट आप चश्मा पहन के भी कर सकते हैं। तो उस टाइम मैं फ्लाइंग सीखा और बाद में पहले तो प्लेन उड़ाता था, फिर बाद में हेलीकॉप्टर उड़ाया। और उसमें एक मेरा ये एक पैशन है, जैसे पढ़ने का एक पैशन है, ये एक पैशन है। और फ्लाइंग करते हुए मेरे काम भी हो जाता है कि मैं जब जाता हूँ हमारे प्रचार के लिए, काम के लिए, तो जितना मैं कवर कर पाता हूँ, तीन गुना चार गुना एक्स्ट्रा ग्राउंड कवर कर पाता हूँ हेलीकॉप्टर में। और चुनाव के समय भी मैं अपने खुद खुद उड़ाता हूँ। उस टाइम शॉर्टेज होता है पायलट्स के, मिलते नहीं हैं। लेकिन उड़ाने में आ, काम के लिए तो अलग बात है, लेकिन मेरे लिए वो योग जैसे एक होता है हेलीकॉप्टर उड़ाना।
हेलीकॉप्टर उड़ाना।
क्योंकि पहले पहले जब मैं सीख रहा था, इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इतने सारे मैनेज करना पड़ता है, तो काफ़ी टेंशन होता है। लेकिन एक लेवल का एक्सपीरियंस होने के बाद जो कहते हैं ना, you you get into the zone, सभी इंस्ट्रूमेंट भी देख सकते हो, रेडियो में भी बात करते हो, ट्रैफिक कंट्रोल से, कोई पैसेंजर भी है उनके साथ भी बात करते हो, लेकिन वो फोकस रहता है। वो एक अलग किस्म का एक्सपीरियंस है।
Look at you, the way you are smiling while talking about helicopters, really happy and feeling content.
And Jagi of course is
कैसे हुई आपकी मुलाकात? बहुत सारी इंटरनेट पर कहानियां तैरती हैं कि आप लोग एक्सीडेंटली मिले, फ्लाइट में मिले, एयरपोर्ट पर मिले, फिर आपने एक लिमोजीन किराए पर ली, सौ गुलाब लिए इम्प्रेस करने के लिए, पर उस समय वो इम्प्रेस नहीं हुई। वो देश की एक बड़ी सफल मॉडल थी, people still Google her, the Dairy Milk girl, है ना। वो बड़ा मशहूर कैंपेन हुआ, क्रिकेट टूर्नामेंट, और उसमें the way she enters in the stadium.
वो कुछ नेशनल मैगजीन्स के मॉडलिंग कंपटीशन जीतकर विदेश में भी कंपटीशन में पार्टिसिपेट करके, वो पेरिस में रहती थी, पेरिस में मॉडलिंग करती थी। और ये एक फ़्लाइट
और रहने वाली हैदराबाद की थी मेरे ख्याल से।
हैदराबाद की, वो एक्चुअली वो है पंजाबी फैमिली के, सिख फैमिली के,
हम्म।
और हैदराबाद में बड़ी है तो तेलुगु लिखती भी है, पढ़ती भी है, बोलती भी है, अभी उड़िया भी बोलती है और हिंदी तो बोलती है। तो फ़्लाइट में मुलाकात हो गया। वो मैं किसी काम पे लंदन जा रहा था और एक होक्स बम थ्रेट आ गया, किसी ने फ़ोन करके,
क्या मतलब इस जहाज में बम है उस तरह का?
बम है करके किसी ने फ़ोन कर दिया, तो बीच में उसको टर्की में उतरना पड़ा, अंकारा में।
अच्छा,
अंकारा में उस समय छोटी सी एयरपोर्ट, छोटा सा हॉल, एक हॉल में वो 400 पैसेंजर्स एक जगह कुछ आठ घंटे वहाँ रहना पड़ा। सो उस टाइम भेंट हो गई। और फिर बाद में जब मैं कभी एक बार कहीं और भी मिलने को हुआ तो मैं इम्प्रेस करने के लिए लिमोजिन <laughs> रेंट करके गुलाब वगैरह लेकर जब गया तो उन्होंने कहा देखिए ये मेरे साथ काम नहीं करता है, तुम्हारा चरित्र क्या है, तुम कैसे व्यक्ति हो, उससे मैं ज़्यादा don't try to impress me.
Don't try to impress me with these these things.
तो we have been together for a long time and
पर उन्होंने, हमने उनसे बातचीत की इस इंटरव्यू से पहले, उन्होंने आपकी एक चीज़ पे बड़ा ताज्जुब जताया है। उन्होंने कहा कि बिफोर we got married, और जिसको हम लोग कोर्टशिप कहते हैं, मेल मुलाकात का दौर, तब आप बड़े चीज़ों को लेकर, जिसको अंग्रेजी में स्नॉबिश भी कह दिया जाता है कई दफ़ा, शौकीन नहीं, नहीं नहीं, उनका ये कहना था कि आप, आप मुंबई आए, कार का एसी ठीक से काम नहीं कर रहा तो आप अरे ये सब, और फिर वो अब आपका ये अवतार देखती हैं कि आप बाइक में, पैदल, धूप में अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में घूम रहे हैं, तो उनको बड़ा अचरज लगता है इस चीज़ का कि एक वो जय पांडा और एक ये जय पांडा।
शौकीन, स्नॉबिश नहीं। देखिए, उस समय मैं इंडस्ट्रियलिस्ट था और मेरा जो लाइफस्टाइल था वो एसी गाड़ी में ही था, फाइव स्टार होटल में रहते थे।
Rich kid.
Industrialist का लाइफस्टाइल जो होता है, और राजनीति में मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला है।
जी।
और एक तो है कि personal comforts cannot always be assured and should not be. बहुत सारे हमारे करोड़ों लोग अभी भी, हालांकि हमारी एक्सट्रीम पॉवर्टी अभी बिल्कुल घट गई है, अभी इस मोदी सरकार के दौरान एक्सट्रीम पॉवर्टी अभी एक प्रतिशत से भी कम हो गई है। और ऐसा नहीं है कि लोग, मैं जब पहली बार राज्यसभा में आया दो हज़ार में, उस साल ही कुछ दो हज़ार लोग उड़ीसा में स्टारवेशन से मरे थे। वो अभी नहीं होता है। अभी कभी कोई एक भी कुपोषण से मर जाता है तो बड़ा बन जाता है। तो लाइफस्टाइल में बहुत कुछ बदलाव लाना पड़ा और ये मेरा कोई सेक्रीफाइस नहीं है। It is something that I have, the the love I get from the people I told you, I can never repay. तो मैंने उड़ीसा में तो हर डिस्ट्रिक्ट में, हर डिस्ट्रिक्ट में बहुत सारे हज़ारों किलोमीटर मोटरसाइकिल में, जीप में, एयर में, हेलीकॉप्टर में, साइकिल में चल के बहुत कवर किया हूँ, अन्य प्रदेश में से भी। लेकिन ये तो इसमें कोई ये बड़ी बात नहीं है। आप अगर राजनीति करोगे,
No, no, your partner is surprised at this transformation.
हाँ, because she had seen me not as a politician, she had seen me somebody who is in the business world. मैं टाई पहनता था, सूट सूट और टाई पहनता था हर दिन।
पर ये बताइए, आप तो इतना बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में पढ़े सब, हम अपने नेताओं से अब ये उम्मीद करते हैं कि वो हमें बहुत रिलेटेबल लगे हैं, मतलब वो वो गाने भी सुनते हों, वो उनका दिल करे तो डिस्क जाएं, दिन करे दिल करे तो जॉग पे जाएं, उनकी पर्सनल लाइफ हो, उनकी प्रोफेशनल लाइफ हो, कपड़े भी वैसे पहने। पर ये आप नेताओं ने एक लगभग अनरिटन रूल सा बना दिया है कि साहब कुर्ता पजामा ही पहनना है, ऐसा क्यों है?
मैं बाकी नेताओं के बारे में नहीं कह सकता हूँ, ये बहुत कंफर्टेबल है। मैं आपको जैसे कह रहा था, मैं 10-12 साल के लिए हर दिन सूट टाई पहनता था।
ओके,
वो बिजनेस वर्ल्ड का वही परंपरा है, तो एसी रूम में बैठना ही था। आ, लेकिन राजनीति में होते हुए मैं मानता हूँ ये एक बेनिफिट कि आप किसी भी ओकेजन को कुर्ता पजामा पहन के जा सकते हो।
बिल्कुल,
आप वो बिजनेस ओकेजन को भी कुर्ता पजामा पहन के जा सकते हो। कोई शादी में बहुत सजावट भी हुआ है, आपको सजावट होना नहीं है, कुर्ता पजामा पहन के जा सकते हो।
हर मौके पे चलेगा,
ब्लैक टाई डिनर को भी जा सकते हो। तो ये जो हमारे क्लाइमेट के लिए, हमारे देश के लिए इससे बेहतर और कोई नहीं होता है।
सूती कुर्ते पजामे से अच्छा, बढ़िया। चलिए जय पांडा साहब, आपने इतना वक्त दिया और एक जो जुमला इस्तेमाल किया जाता है नेताओं के लिए, खद्दरधारी, बात वहीं पर आकर रुकी। आपको भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। Jamghat में पॉलिटिकल इंटरव्यूज़ की इस सीरीज़ में Lallantop की नेताओं से संवाद का सिलसिला चलता रहेगा। इस पूरी बातचीत के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देखते रहें Lallantop.